दोस्तों नमस्कार, संघमित्रा अगेन आपके सामने। तो बात आगे बढ़ाते हैं। अ, थोड़ा सा परिचय मैं अपना दे देती हूँ कि अ, अ, मैं बात आगे बढ़ाऊँ देवेंद्र जी, या कुछ साथियों का इंतज़ार और करें? जी शुक्रिया। तो बात आगे मैं बढ़ाती हूँ। आप लोगों के रिस्पॉन्सेज आते रहेंगे तो मुझे थोड़ा आइडिया लगता रहेगा कि मुझे आगे बढ़ना है या रुकना है या क्या करना है। तो मैं मैं थोड़ा सोच रही थी कि बात कहाँ से शुरू की जाए। तो एक एक कविता है जो मैंने बचपन पर लिखी है, जिसमें मेरा बचपन भी बहुत साफ-साफ दिखता है। अभी हाल ही में लिखी है, तो मैं उसी के साथ अपनी बात शुरू करती हूँ। उसमें मेरा परिचय भी आप लोगों को दिखेगा। तो मैं बात आगे बढ़ाती हूँ और बचपन को पढ़ती हूँ। गांव का बचपन। मुर्गे की बांग के साथ अल सुबह उठ जाता है, पक्षियों और मवेशियों के साथ दोस्ती करता है, अपने पसंद के हिसाब से उनके नाम रखता है। दिवाली पर घर आंगन के साथ उनको भी रंगता और सजाता है। कुत्ते बिल्लियों को पालता पोसता और दूध पिलाता है, कभी-कभी अपने हिस्से का भी। ठिठुरती सर्दियों में उन्हें गोद में लेकर अलाव तापता है, तो गर्मियों में उन्हें ठंडे पानी में खूब नहलाता है। खेत से घर की उनकी सवारी उनकी गाय या भैंस ही होती है। किसी जीव या उसके बच्चे के खो जाने पर या मर जाने पर भूखे रहकर खूब रोता है। खेतों की रखवाली करता हुआ वो पढ़ाई करता है और अपने माता-पिता को खेत से घर जाने, नहाने, खाने की छुट्टी वो देता है। गांव भर के पेड़ पौधों को पहचानता है वो। कोई फल ऐसा नहीं जो उसकी नज़र और मुंह से बच पाता हो। बिना नदी नालों में घंटों तैरे उसका स्नान ही पूरा नहीं होता। पेड़ पौधों, मवेशियों, पक्षियों से जुड़े हुए खेल गढ़ता है अपने लिए। शहरी संसाधनों से विहीन पर ग्रामीण संसाधनों से परिपूर्ण।
हर पगडंडी, हर खेत को पहचानता है ये। ये जितना अलहड़ होता है, उतना ही जिम्मेदार भी। मवेशियों के लिए चारा काटना हो या फिर उन्हें खेत की सैर करानी हो, गोबर के उपले बनाने हो या फिर खेत की फ़सल काटनी हो, फ़सल से अनाज निकालना हो या अनाज पिसवाना हो, अनाज का भंडारण करना हो या उसे बेचना हो, ये हर काम बखूबी करता है। और इस सब के बाद थक कर बिना कुछ खाए पिए सो जाता है, मेहनत कश माँ बाप के घर लौटने से पहले ही। ये सब जिम्मेदारियाँ उसे वक्त से पहले बड़ा बना देती है और धीरे धीरे बहुत गंभीर हो जाता है ये गाँव का बचपन। तो ये गाँव का बचपन नाम ही है इस कविता का। आ, कुछ अभी पिछले वीक ही इसको एक पत्रिका ने, अखबार ने छापा भी था। तो यही मेरा परिचय है कि मैं ये सब जितनी बातें हुई है हम सब उसी में पले बड़े हैं और यही बचपन रहा है। तो इस बचपन के बहुत सारे वाक़ये हैं कि स्कूल कैसा था, एक बहुत ही खुला स्कूल में कुछ कमरे और बाकी पूरा स्कूल खुला, जिसकी कोई दीवार तक नहीं थी। हम लोग पेड़ के नीचे पढ़ा करते थे। जैसे जैसे छाया आगे सूरज की बढ़ती जाती, हम हम लोग रोटेट करते थे उस पेड़ के नीचे छाया के हिसाब से। अपना बिछौना स्कूल में भी खुद ही लेके जाते थे। आ, जब लंच में घर आते तो हम में से कईयों के घरों के दरवाजे बंद होते थे क्योंकि माता पिता खेतों में होते थे। तो जब छुट्टी में घर आके आपको अकेले ही अपने लिए खाना ढूंढना हो कि मम्मी कहाँ रख के गई होगी, वो खोजना, और उसके बाद फिर से कई बार तो उसी वक्त खेतों में ही चले जाना कि शायद मम्मी हमारा खाना भी अपने साथ लेकर गई हो। तो इस प्रकार की स्थितियों में जो एक बचपन पलता है, हालाँकि वो बहुत कुछ एक्सप्लोर करता है। मुझे लगता है कि शहर के बच्चों को वो एक्सपोज़र नहीं मिल पाता है जो गाँव के बच्चों को मिलता है। तो खूब तैरना, खेतों में घूमना, पेड़ों पर हम लोग खेल खेलते थे कि इस पेड़ से चढ़ के उस पेड़ पे चढ़ना, मतलब हमने अपने तरीके खुद ईजाद कर लिए थे। पानी में खेल खेलते थे हम लोग कि रेसिंग करते थे पानी में, तैरते हुए रेस लगाना। तो ये बचपन था जिसके अपने संघर्ष भी थे कि बिना बिना बिजली के आपको पढ़ना होता है, चिमनी, केरोसिन का जो धुआँ है वो हमने खूब पिया है एक तरीके से। तो जब हमारे स्कूल में एस यू पी डब्ल्यू की क्लास लगती थी तो वहाँ पे क्या होता था, स्कूल के की दीवारों की मरम्मत हम करते थे, जो कच्ची दीवारें थी वो हमारा एस यू पी डब्ल्यू होता था। लेकिन आ, मुझे लगता है कि उसमें भी कोई बुराई नहीं है। आ, कम से कम हम दूसरे के श्रम को पहचानते हैं जब खुद कुछ करते हैं तो। तो हमने वो भी किया। तो मेरी शुरुआत ऐसी ही रही। गांव में आठवीं तक पढ़ाई की और उसके बाद तहसील स्तर पर पढ़ाई की। विज्ञान लिया विषय, लेकिन पढ़ाने के लिए ना केमिस्ट्री में कोई, ना फिज़िक्स में कोई, सिर्फ बायोलॉजी में एक मैडम थे, बाकी कोई नहीं। हमारे आ, आ, कुछ जो टीचर्स कहीं किसी और स्कूल में पढ़ाते थे, उनको रिक्वेस्ट कर करके थोड़ा थोड़ा मैं हर संडे या कभी कभी गांव से अकेले पढ़ने जाती थी, क्योंकि शहर के बच्चों को ट्यूशन या कई प्रकार की सुविधाएं मिल जाया करती है, हमें नहीं मिलती थी वो। तो ऐसा रहता था कि आपको खुद ही ढूंढना है, अपने रास्तों को चुनना है कि क्या करना है, और उसके लिए भी जो सारे प्रयास है वो अकेले ही बिना किसी गाइडेंस में करते जाना है। तो लेकिन फिर भी जब हम कुछ अच्छा सोचते हैं तो राहें बनती है और कईयों के साथ भी मिलता है। कई लोग आपको मदद करने के लिए इच्छुक होते हैं, तो हम खुद सब कुछ नहीं करते हैं, हमें बनाते हैं कई लोग मिलके, उस स्पिरिट को जीते हैं साथ में। तो मैं शुक्रगुजार हूँ सभी लोगों की जिन्होंने मुझे बनाने में अपना योगदान दिया। उसके बाद मैं जब ज़िला स्तर पर जाती हूँ कॉलेज पढ़ने, तो बसों में खूब धक्के खा खा के हमने पढ़ाई की। वो अपना ही एक संघर्ष था कि आपको स्ट्रगल करते जाना है, और शायद हम में से कईयों का इसी प्रकार का संघर्ष रहा होगा। तो लेकिन अच्छा लगता है जब हम, मैं सोचती हूँ कि बस में जब हम लोग देखते थे, हालांकि स्टूडेंट्स को कोई बिठाता ही नहीं था, तो हम लोग तो पैर दुखा दुखा के ही घर पहुँचते थे। लेकिन कभी कभार जब ऐसा हो जाता था कि कोई सीट मिल भी जाती थी, तो ऐसे कई लोग होते थे जो लगता था कि ये ज़रूरतमंद है, इन्हें देनी चाहिए, तो उठ के उनको ऑफ़र करने में भी बहुत सुकून मिलता था। तो मुझे लगता है ये जो ये जो स्पार्क था ना कि किसी के लिए कुछ करने का सुकून एक अलग ही फीलिंग देता है, आपको बहुत अच्छा महसूस करवाता है। तो उसके साथ चीज़ें बढ़ती गई, संघर्ष हमेशा रहे। अंग्रेज़ी ने बड़ा बड़ा परेशान किया। ऐसा तो अंग्रेज़ी कमज़ोर नहीं थी शुरू से लेकिन ग्रेजुएशन के दौरान जब एक प्रोफेसर हमें पढ़ा रहे थे तो वहाँ पे गांव और शहर दोनों के जगह के बच्चे आते थे। तो बहुत दिन से मैं देख रही थी कि वो ज़ूलॉजी बिल्कुल कंप्लीट इंग्लिश में उस एक्सेंट के साथ पढ़ाते थे कि समझ में नहीं आता था मुझे। तो और कईयों को शायद, लेकिन कोई बोलता नहीं था, थोड़ा डर भी रहता था। और क्योंकि शहर के बच्चों का जो इंग्लिश मीडियम से आए थे उन्हें कोई समस्या नहीं थी। बहुत दिन सहा, उसके बाद उनको एक दिन कहा, ये मैं इसलिए बताना चाह रही हूँ कि कुछ चीज़ें आपको कितना हर्ट करती है कि आप सोचते हो कि नहीं अब इसको तो आपको चैलेंज करना ही है। उन्होंने एक बहुत ही बहुत ही आ, क्या कहूँगी मैं, बहुत रूड तरीके से उन्होंने एक बात कही जब मैंने ये कहा कि हम गांव से आते हैं और हमें इतना अंग्रेज़ी तो समझ में नहीं आती है, तो क्या आप थोड़ा सा हमें आ, हिंदी में समझा पाएंगे? तो उन्होंने बहुत ही ब्लंटली ये जवाब दिया कि मैं इस एज में मैं तो नहीं बदलने वाला हूँ, मैं तो अपनी ही स्टाइल से पढ़ाऊँगा, आपको जो करना है आप कर लीजिए, या तो आप बदल जाइए या बदल लीजिए खुद को अंग्रेज़ी के हिसाब से, नहीं तो छोड़ दीजिए। बहुत रूडली कहा। मुझे आज भी याद है वो क्लास भी, वो दिशा भी, जिस दिशा में वो कमरा था और वो सर। तो बुरा तो बहुत लगा था, लेकिन सोचा कि अब क्या किया जाए। तो धीरे धीरे अपने जो इंग्लिश मीडियम वाले दोस्त थे उनकी किताबें ली, हिंदी भी पढ़ी साथ में अंग्रेज़ी भी पढ़ी, कुछ कुछ किताबें रीडर्स डाइजेस्ट मुझे आज भी याद है आ, मैंने ख़रीदी थी। आ, जितना वैसे तो हमें कोई अलग से पॉकेट मनी तो मिलता नहीं था, तो कभी कभार कोई दे जाते थे तो वो बचा बचा के किताबें ज़रूर ख़रीदी और उन्हीं से सीखा। जब मैं बाहर पढ़ने गई तो वहाँ इंग्लिश न्यूज़पेपर मंगा के उसे पढ़ती थी, तो वो एफर्ट खुद ही करने थे। ये ये जो ये जो आपका अपमान बीच बीच में होता रहता है तो वो बहुत बुरा लगता है और सचमुच उसे फिर चैलेंज करने का बहुत मन करता है कि नहीं, ये दोबारा ज़िंदगी में नहीं सुनना है। मुझे याद है मेरा पहला इंटरव्यू हुआ था आईआईएम अहमदाबाद में, जब मेरे पापा भी साथ थे। तो मैं आती हूँ, मैं गंभीर हूँ गोविंद सिंह जी, मैं आती हूँ अपनी बात पर। तो कुछ बातचीत भी है आज कविताओं के साथ, तो मुझे लगा है कि बेहतर है कि कॉन्टेक्स्ट भी बता दिया जाए कि ये कविताएं उपजती कैसे है, हमें कहाँ कहाँ ये महसूस होता है। तो तो आईआईएम अहमदाबाद में मेरा पहला इंटरव्यू था। तो मेरे जो प्रोफेसर थे, मुझे याद है, के वी रमानी नाम था उनका। उन्होंने मेरा इंटरव्यू लेते वक्त मुझसे बहुत सारी चीज़ें पूछी और कहा कि आप किसके साथ आए हो? तो मैंने कहा, मैं पापा के साथ आई हूँ। तो उन्होंने पापा को भी बुलाया अंदर और एक तरीके से उनका भी इंटरव्यू हो रहा था। तो वो बहुत क्यूरियस थे ये जानने के लिए कि एक गांव से आई हुई लड़की यहाँ कैसे पहुँची। और ऑब्वियसली आईआईएम के प्रोफेसर थे तो उनकी उनकी अंग्रेज़ी और मेरी अंग्रेज़ी का कोई मुकाबला ही नहीं था। लेकिन फिर भी एक एक मैसेज उनने, उन्होंने शायद ये इस चीज़ को महसूस किया और कहा कि you will go along, मतलब बहुत ज़्यादा आगे आप जाएंगी। और पापा को भी उन्होंने इसी तरह की बातें कही। तो वो एक अच्छा अनुभव भी था कि चलो ये एक रिकॉग्निशन भी है जो मिलता है अगर हम कुछ कुछ चीज़ें करते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं। तो जो साथी बाद में जुड़े हैं उन्हें मैं थोड़ा सा बताना चाहती हूँ कि बात मुझे मेरा परिचय देना था तो मैंने परिचय सीधा नहीं दे के एक कविता पढ़ ली जो कि बहुत हद तक मुझे रिप्रेजेंट कर देती है। और उसके बाद हम थोड़ी बातचीत कर रहे हैं कि कुछ किस प्रकार के संघर्ष अमूमन रहते हैं गांव के बच्चों के साथ और फिर अब आगे बढ़ते हैं हम की कविताओं को सुनेंगे, ज़रूर सुनेंगे। तो ये कॉन्टेक्स्ट रहा है। मैं पहली बार जब स्कूल गई, मतलब गांव से शहर के स्कूल गई, तो मेरे लिए बहुत ही ख़तरनाक अनुभव रहा कि एक तो इतने सारे बच्चे, मैं गांव का स्कूल टॉप किया था मैंने आठवीं में, और मैं जब नाइन्थ में वहाँ गई तो मुझे तो चक्कर से आने लग गए थे कि इतने सारे बच्चों को तो मैंने कभी देखा ही नहीं था, बड़ा स्कूल था। और हम लोग क्योंकि बस से जाते थे और बस हमें अक्सर लेट पहुंचाती थी, सरकारी बस रोडवेज़, तो हमारा कहीं बैठने का नंबर भी नहीं आता था, तो हमको आखिरी में खड़ा रहना पड़ता था, पीछे ही पीछे खड़ा रहते थे। तो मन में बहुत गिल्टी होती थी कि कहाँ मतलब फ्रंट रो में बैठ रहे थे गांव के स्कूल में ही, लेकिन कहाँ अब जगह ही नहीं मिल रही है यहाँ बैठने की। जैसे तैसे कुछ एक्स्ट्रा कुर्सी वगैरह लगवा के, स्टूल वगैरह, और हम बैठने लगे। तो फिर भी इतना दूर से जब कोई टीचर बोलते हैं और वो भी बच्चों के शोर में कुछ सुनाई नहीं देता था, तो हर रोज़ आके एक डिसअपॉइंटमेंट होता था कि अब क्या करें क्या करें, ये तो ऐसे तो कैसे पढ़ेंगे।
सपने तो थे ना, इतने सारे सपने देखे थे कि नहीं कुछ तो करना है, इन सब चीज़ों से ऊपर उठना है, ये बैरियर तोड़ने हैं, पीछे और कोई पढ़ने वाला नहीं है तो एग्जाम्पल भी सेट करना है, तो बहुत सारी चीज़ें साथ थी। लेकिन इस स्थिति में कि जहाँ आपके पास बैठने की जगह नहीं है, तो आ, कुछ दिन हम ऐसे ही आखिरी मतलब वो मेरी ज़िंदगी का पहला ही अनुभव था बैक बेंचर वाला, कि नहीं चाहते हुए भी आपको आखिरी में बैठना है। तो हमारे पहले टेस्ट हुए और हमारी एक मैडम थी जिन्होंने टेस्ट के बाद आवाज़ दी कि मैं जिन बच्चों के नाम ले रही हूँ ज़रा वो खड़े हो जाएं। तो पहले तो बड़ा ऐसा लगा कि पता नहीं क्या ही कर दिया, शहर के बच्चे हैं और इंटेलिजेंट भी है, ट्यूशन भी जाते हैं, हम तो हमें तो कोई इस तरीके की चीज़ें प्राप्त थी ही नहीं। तो लगा कि अब क्या करें। तो उन्होंने जैसे ही नाम अनाउंस किए, मेरा भी नाम था, तो और डर हो गया कि पता नहीं ये क्यों बोल रहे हैं, कोई सज़ा तो नहीं मिलने वाली है इस पर। तो फिर उन्होंने कहा कि ये जिन बच्चों के नाम ले रहे हैं इनको आगे बैठना है, और ये मैं इनकी कॉपीज़ चेक करूँगी और ये बाकी बच्चों की चेक करेंगे। उस सब उस वक्त उनको चेकर कहा जाता था। तो इससे थोड़ा ये हुआ कि आगे बैठना मिला, पीछे का जो डिसअपॉइंटमेंट था वो थोड़ा दूर हुआ, और फिर फिर दोस्तियाँ भी हुई क्लास में। हालांकि गांव और शहर के बच्चे इतना जल्दी घुलते मिलते नहीं हैं। कई लोगों को ऐसा लगता था कि गांव के बच्चों से दूर ही रहना है थोड़ा। और अच्छी कंपनी वाली जो हमने कहानियाँ पढ़ी हुई है, बैड कंपनी गुड कंपनी, उनके भी बहुत सारे हमने प्रैक्टिकल उदाहरण देखे थे कि लोग कैसे मान लेते हैं कि गांव के बच्चे बुरी कंपनी होते हैं। तो बहुत सारी डिस्क्रिमिनेशन देखा। तो तो हमारी सोसाइटी में अलग अलग लेवल के अलग अलग स्तर बने हुए हैं। शुक्रिया राजेश जी। <laughs> मुझे लगा कि बेहतर है कि ये भी बताना, क्योंकि इस मंच से कई लोग, कई ऐसे बच्चे शायद जुड़े हैं, क्योंकि मैंने उन्हें देखा है कि वो परफॉर्म करते हैं, थिएटर में परफॉर्म करते हैं, कई और जगह करते हैं, तो शायद शायद इससे कुछ और मदद मिले कि स्ट्रगल्स होते हैं, हम सबने किए हैं, लेकिन उनको चैलेंज करते हुए आगे भी बढ़े हैं। तो अब मतलब आप लोगों को आश्चर्य होगा कि मैं एक दिन शहर के ब्लॉक के स्कूल से गांव जा रही थी। तो गांव में जो शहर से सामान बेचने वाले जा रहे होते हैं, तो उनमें से किसी ने एक महिला मेरे साथ उसी बस में गाँव की तरफ जा रही थी। तो उन्हें आश्चर्य हुआ। आ, मुझे पहले तो उन्होंने पूछा कि आप किसके यहाँ मेहमान बनकर जा रही हो? तो मैंने कहा मैं क्यों मेहमान बनकर जाऊंगी, मेरा गांव है वहाँ पे, तो खुद का घर है। तो उन्होंने कहा कि अच्छा ऐसा है तो नहीं नहीं आप झूठ बोल रहे हो, ऐसा नहीं संभव है। तो मैंने कहा ऐसा क्यों नहीं संभव है, आप चलिए देख लीजिए। हम साथ ही उतरे उसी बस से, साथ ही जा रहे थे और लकीली उसी दिन मेरी मम्मी आ रही थी सामने से, गांव के बिल्कुल देहाती वेशभूषा में। तो मैंने उन्हें, जो महिला मेरे साथ चल रही थी, उन्होंने उन्हें बोला कि वो देखिए वो मेरी मदर आ रही हैं। तो उन्होंने फिर आश्चर्य हुआ कि नहीं नहीं ऐसा संभव ही नहीं है। तो मैंने कहा चलिए पूछ लेते हैं, बात कर लेते हैं, तो आपको शायद अंदाज़ हो जाएगा। फिर बिल्कुल ठेठ अपनी मेवाड़ी भाषा में ही मैंने बात की मम्मी से कि भाई इधर क्यों आई हो रोड की तरफ, तो कि हमारा कुछ गाय या भैंस कोई गुम गई थी, तो कि मैं उसे ढूंढते ढूंढते आई हूँ। तो फिर उन जो मेरे साथ थी उस महिला को यकीन हुआ कि अच्छा सचमुच अब तो कई लोग आज भी ये समझते हैं कि ये सब झूठ है, जबकि ऐसा है नहीं। इसीलिए मैं इस चीज़ को बहुत ज़्यादा कि क्यों नहीं निकल सकते, यही तो स्ट्रगल है कि हम अपने आइडेंटिटी को क्यों नहीं बता सकते हैं, क्यों शेयर नहीं करना है। कई शहर में पढ़, पढ़ने वाले गांव के बच्चों को मैं देखती हूँ कि वो अपने माता पिता तक का परिचय नहीं करवाते हैं, वो कुछ और स्टोरीज बनाते हैं। क्यों शर्म आती है हमें हमारी जड़ों के बारे में परिचय देते हुए? तो मुझे लगता है कि ये स्ट्रगल्स जो हैं हमारे सबके, ये इनको ज़रूर सामने आना चाहिए और इससे शायद कईयों को ताकत भी मिलती है, ऐसा मुझे लगता है। तो आते हैं एक एक कविता पढ़ती हूँ इसी दौरान, ताकि इस चीज़ को थोड़ा सा और विराम मिले। एक कविता जो मैंने लिखी थी, बहुत कुछ महसूस किया था उस वक्त। तो लड़कियां जब पैदा होती है और लड़कियां जब समाज में आगे बढ़ती है, फिर भी लड़कियां तो लड़कियां ही बनी रह जाती है। तो मैं पढ़ती हूँ, गलती नाम से एक कविता है मेरी, जिसको कुछ कुछ साल पहले पब्लिश भी किया था एक मैगज़ीन ने। गलती। आइए मुझसे मिलिए, मैं एक गलती हूँ। गलती का मतलब समझते हैं ना आप? बस वही वही गलती हूँ मैं किसी की, जो अब सज़ा बन गई हूँ, जो ना पूरी होती है और ना ही ठीक होती है, बल्कि असाध्य रोग की तरह जकड़ चुकी है। हाँ, मैं वही गलती हूँ जो माथे पर चढ़ा दी गई हूँ, पर चढ़ाया किसने? मत करते लाड़ प्यार, सौंप देते मुझे उस बिल्ली को जो लेने आई थी मुझे पैदा होने के बाद। कितना अच्छा होता अगर जल जाती मैं उसी वक्त जब मेरे लिए शमशान तैयार था अपने घर के पास।
सौंप देते मुझे उस डॉक्टर को जिसने मुझे वहीं छोड़ जाने के लिए कहा था। कितना अच्छा होता अगर मर जाती मैं तब भी, जब कई बार मरने के मौके मिले। पर शायद आपकी किस्मत खराब थी। इस गलती को शायद जीना ही था, सज़ा बनना ही था, पर अब नहीं। अब आप सब मुक्त हैं इस गलती से और इसकी परछाई से भी, हमेशा हमेशा के लिए। इस गलती ने अपनी गलती मान ली है, पैदा होने की गलती। पर अब ये बिना कुछ किए मरने की गलती नहीं करेगी। आप सबको बिना गलतियों वाला वाली ज़िंदगी मुबारक, पर यह गलती ज़िंदा रहेगी कई और गलतियाँ करने के लिए। तो लड़कियाँ जब होती है तो उनका कितना स्वागत किया जाता है या कैसे समझा जाता है हमारे सोसाइटी में, ये उसको इंडिकेट करती हैं। तो एक दिन शुक्रिया चंदन। एक दिन क्या हुआ मतलब जो जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि जो मैं हूँ उसके पीछे बहुत सारे लोग हैं और सबसे पहले माता पिता हैं। तो हम लोग बिजली आती नहीं थी तो पहली प्रायोरिटी ये रहती थी कि जितने सूरज की रोशनी है, उजाला है, तब तक आप पढ़ लीजिए, वरना उसके बाद अमूमन लाइट, ऐसा नहीं कि बिजली का आविष्कार नहीं हुआ है या हुआ था उस वक्त, लेकिन फिर भी नाम मात्र की बिजली आती रही है और किसानों को बिजली कितनी नसीब होती है वो अपने आप में ही एक एजेंडा है जिस पर फाइट ज़रूर करनी चाहिए। तो एक दिन मैं पढ़ रही थी चिमनी में, जैसा हमेशा पढ़ना होता था, विज्ञान विषय लेने वाले को ज़्यादा प्रैक्टिकल्स एंड बहुत सारी चीज़ें करनी होती है, तो मैं चिमनी में पढ़ रही थी। तो लगभग रात की दस ग्यारह बजे मेरे पापा आते हैं कमरे में, मुझे देखते हैं उसी चिमनी का धुआँ पीते हुए और पढ़ते हुए, और उसके बाद मेरे सर पर हाथ फेर के चले जाते हैं, कुछ कहते नहीं हैं। अगले दिन जब मैं पढ़ रही होती हूँ तो पापा मुझे टॉर्च दिखाते हैं, जो वो मेरे लिए एक इमरजेंसी टॉर्च लेके आए थे कि जब कल देखा मैंने तो मुझे अच्छा नहीं लगा, तो ये तुम्हारे लिए है। तो मुझे ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि ये छोटी-छोटी चीज़ें आपका मनोबल बढ़ाती भी है और आपको याद रहता है कि कितना कुछ घटित होता रहता है आपके साथ, अच्छा भी बुरा भी, चैलेंजेस भी आते रहते हैं। तो ऐसे ही मैं पिछले एक डिस्कशन में ये बता रही थी कि हम लोगों के जब स्कूल पहुँचते थे तो स्कूल में हमें सज़ा दी जाती थी कि हाथ खड़े कर दीजिए और धूप में रहिए क्योंकि आप लेट आए हैं। लेट क्यों आए हैं? जो एक इकलौती रोडवेज़ बस चलती थी वो लेट आती थी और उस वजह से हम स्कूल लेट पहुँचते थे और वो हमारी खुद की पर्सनल व्यक्तिगत समस्या होती थी या गलती होती थी तो हमें सज़ा दी जाती थी उसकी, फिज़िकल पनिशमेंट जब होता था। तो कई बार बस अचानक आती ही नहीं थी तो हमारे लिए पनिशमेंट आगे तैयार ही रहता था। तो आ, मुझे आ, मुझे पता नहीं कैसे ये दिमाग में आया या किसी से संपर्क किया, बहुत ठीक से याद नहीं, लेकिन ये चीज़ मैंने अखबार में निकलवा दी कि भाई बस आती नहीं है और स्टूडेंट्स को बहुत परेशानी होती है। उससे एक फ़र्क तो ये पड़ा कि बस टाइम से आने लग गई। और लेकिन मुझे गांव के कुछ एक दो लोगों ने जो अखबार में काम करते थे उन्होंने कहा भी कि क्यों निकलवाया, ये क्यों किया, इससे तो ये तो ठीक बात नहीं है। तो मुझे लगा कि क्यों नहीं बोलना चाहिए और यही यही बोलना बहुत ज़रूरी है। हर हर चीज़ हम खुद तक क्यों रखते हैं, हमारा जो लेजिटिमेट राइट है हम उसके लिए आवाज़ क्यों नहीं उठाते हैं। तो इसीलिए आ, मैंने ये बोलने की शुरुआत बहुत पहले से कर ली थी। आ, लेकिन आ, आगे बहुत सारी चीज़ें और ऐसी आ, होती रही कि बोलते रहना, आ, कई बार बोलना अच्छा भी नहीं लगता है। सोसाइटी जो हमारी है वहाँ लड़कियों का, महिलाओं का बोलना बहुत ज़्यादा वेलकमिंग तो है नहीं। आ, हम आज़ाद हुए नहीं है ना अभी तक ठीक से, हमारे लिए अभी आज़ादी के मायने बहुत दूर है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में एक कविता पढ़ती हूँ मैं कि मेरी आज़ादी, जो महिलाओं की आज़ादी के बारे में है, उसका टाइटल ही मेरी आज़ादी है। तो मैं शुरू करती हूँ। आप लोग अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं जो दे रहे हैं मुझे अच्छा लग रहा है, और देते रहिएगा तो मेरा मनोबल <laughs> बढ़ेगा। मुझे ये महसूस ज़रूर कराइएगा कि कहीं बहुत बोरिंग चीज़ें नहीं जा रही हूँ। तो मैं पढ़ती हूँ अपनी कविता मेरी आज़ादी। सुना है भारत अब एक आज़ाद देश है और इसके नागरिक भी आज़ाद हैं, तो इसका मतलब क्या मैं भी आज़ाद हूँ? मैं भी इस स्वतंत्र देश की एक नागरिक हूँ, पर क्या मैं वास्तव में स्वतंत्र हूँ? क्या अब मेरे साथ मेरे घर में और समाज में कोई भेदभाव नहीं होगा? क्या अब मैं बिना घूंघट खुल के चैन की सांस ले पाऊंगी? क्या अब मैं अपनी मर्जी से खा पी पहन पाऊंगी? क्या अब मैं खुल के हंस बोल पाऊंगी? क्या एक वस्तु समझ के अब मुझ कन्या का दान तो नहीं किया जाएगा? क्या अब मुझे भी मेरे भाई की तरह खूब पढ़ाया जाएगा?
क्या अब मैं अपने लिए सपने देख सकती हूँ? और क्या उन्हें सच करने के लिए मुझे घर से बाहर निकलने की छूट होगी? क्या घर से बाहर मैं सुरक्षित रह पाऊँगी? क्या मुझे अपनी इच्छाओं और विचारों को ज़ाहिर करने का अधिकार है? क्या अब अधिकार है मुझे कि मैं अपना जीवन साथी खुद चुन सकूँ और अपने जीवन के फैसले मैं खुद कर सकूँ? क्या ये संभव है या एक सपना ही है अब भी मेरे लिए? क्योंकि आज भी मैं अपने आप को बेड़ियों से जकड़ा हुआ महसूस करती हूँ, जहाँ से निकलना आपके इस आधुनिक समाज में भी बहुत मुश्किल है मेरे लिए। मेरे विचार, मेरी इच्छाओं की परवाह अब भी कहाँ होती है किसी को? या कभी उन्हें जानने समझने की कोशिश भी की है किसी ने? अगर नहीं तो मुझे बताइए कि आज़ादी का मतलब और मकसद क्या है? और जवाब दीजिए मुझे कि मैं कब आज़ाद होऊँगी उन दकियानुसी रिवाजों और विचारों से जो मेरे ऊपर थोप दिए जाते हैं। हाँ, अब मुझे जवाब चाहिए इस सवाल का कि आखिर कब तक मैं इन बेड़ियों में यूँ ही जकड़ी रहूँगी? और अगर जवाब नहीं है तो फिर तैयार हो जाइए, क्योंकि मैं अपनी आज़ादी की भीख अब किसी से नहीं मांगूँगी। निकल पड़ी हूँ अब मैं अपनी आज़ादी की राह पर अकेले ही, और अब उसे पाकर ही दम लूँगी। तो ये आ, कुछ वर्षों पहले आ, लिखी थी मैंने। जब जब इस तरह के फेस्टिवल्स आते हैं तब सचमुच बहुत सोचना सोचने का मन करता है कि वास्तव में हम अभी इसे मनाने लायक भी हुए हैं या नहीं, या ये हमारे लिए भी उतना ही वैसा ही त्यौहार है या नहीं जो बाकियों के लिए है। तो मेरे साथ गाँव के स्कूल में कुछ लड़कियाँ पढ़ती थी। और और भी मैंने ऐसी कई लड़कियाँ देखी है जो जिन्हें अगर जिन्होंने आगे पढ़ने के लिए अपनी बात रखी घर वालों के सामने तो उन्होंने उन्हें ये कहा गया कि अगर तुमने आगे पढ़ने की बात की तो तुम्हारे साथ हमारा कोई रिश्ता नहीं रहेगा और हमसे हम बात करना बंद कर देंगे। मुझे याद है मेरी एक बेस्ट फ्रेंड थी और हम लोगों का कंपटीशन था एक तरीके से, कभी वो फर्स्ट आ जाती मैं सेकंड, कभी मैं फर्स्ट वो सेकंड, ऐसा चलता था। और और वो बहुत इंटेलिजेंट थी, लेकिन उसके दादाजी ने एक शर्त रखी थी उसके सामने कि अगर पढ़ने का नाम लिया तो मुझे मरा हुआ समझना। और उसका उसकी पढ़ाई वहीं छूट गई।
तो तो आज़ाद हुए क्या हम? और अगर नहीं हुए हैं तो फिर अभी बहुत कुछ आ, करना बाकी है। शुक्रिया देवयानी दी, आपसे बहुत कुछ सीखा है और आज आप सुन रहे हो, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया। अभी कुछ वक्त पहले एक, मैं जहाँ रहती हूँ अभी वर्तमान में, साल भर पहले की बात है, एक मैं जब स्विमिंग कर रही थी तो एक लड़की आई थी गांव से, यहीं किसी की रिश्तेदार थी, तो वो आई थी गांव से, एकदम वैसी ही देहाती स्टाइल। तो मुझे मेरा बचपन भी याद आया कि हाँ, हम सब ऐसे ही तो थे। लेकिन क्योंकि वो भी गांव से थी तो कुएं में, नाले में, नदी में खूब तैरने का मौका मिलता है, तो वो भी मेरे साथ स्विमिंग कर रही थी। तो बातों बातों में हमारी ये दोस्ती हुई और पता चला कि उस बच्ची की शादी हो चुकी है। वो बच्ची थी, अभी तो टीन एज में चल रही थी। घर वालों ने उसकी चाइल्ड मैरिज करवा दी। उसका जो हस्बैंड है और वो दोनों एक ही क्लास में पढ़ते हैं और लड़का पढ़ता है, बाकायदा स्कूल जाता है, रेगुलर पढ़ाई ही करता है। लड़की स्कूल नहीं जाती है, प्राइवेट एग्ज़ाम देती है और पढ़ाई जो है उसे घर के सारे काम, खेती के काम, घर के काम और उसके बाद वक्त मिले तो पढ़ लो, ना मिले तो मत पढ़ो। ये उसकी अपनी इच्छा से वो पढ़ रही थी क्योंकि उसके माता पिता ने भी उसे नहीं पढ़ाया और उसके ससुराल में तो क्यों क्यों कोई इतना बॉदर होगा। तो दोनों एक ही क्लास में थे, लेकिन लड़का उसका जो हस्बैंड था वो जाता था, लड़की नहीं जाती थी। बाकी सारे काम के लिए वो लड़की थी घर पर और खेत के लिए। लगभग उस बात के तीन महीने बाद मुझे पता चला कि उस लड़की की डेथ हो गई। वो बीमार थी, उसका इलाज नहीं करवाया और आ, उन, उनको देवता और जो अंधविश्वास वाली जितनी भी जगहें हैं वहाँ ले जाया गया। उसे अस्पताल में इलाज नहीं करवाया उसका और उसकी डेथ हो गई। और वो मेरी आंखों में घूमती रही कि ऐसा कैसे हो सकता है। मतलब पहले ही घर वालों ने एक जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया और ससुराल वालों के ऊपर उसको छोड़ दिया कि अब वो देखेंगे। दोनों में से ही किसी ने उसका इलाज भी नहीं करवाया। वो बच्ची थी टीन एज की। तो बहुत दुख हुआ मुझे। इस प्रकार की चीज़ें जब दिखती है सोसाइटी में तो हम हम क्या सोचते हैं कि कहाँ जाएंगे हम। आधी आबादी को कितना क्या नसीब हो रहा है, तो हम आगे बढ़ेंगे। तो मैं आ, महिला का एक दिवस शीर्षक से कविता लिखी थी। ऐसे ही ऐसे ही दर्द जब शब्दों में बयां करती हूँ तो थोड़ा खुद को हल्का महसूस करती हूँ। तो कभी सोचा नहीं था कि ये सब ऐसे पढ़ूंगी कभी, ये खुद ही के लिए लिखी गई सारी कविताएं थी कि कम से कम मन हल्का हो जाता है थोड़ा सा जब पेपर पे आ जाती है चीज़ें। तो महिला का एक दिवस शीर्षक है।
चलो मना लेते हैं आज एक और महिला दिवस और खूब बधाइयाँ देते हैं एक दूसरे को इस दिन की। मैं भी बहुत खुश हूँ और हूँ भी क्यों नहीं, पर पता नहीं क्यों सब कुछ सतही सा लगता है अब। जो बधाइयाँ दे रहे हैं, चाहे वो पुरुष हो या स्त्री, क्या वास्तव में महिला और पुरुष को बराबरी की नज़र से देखते हैं? घर में अपना गीला टॉवल पुरुष स्वयं सुखा लेते हैं या किसी महिला के भरोसे छोड़ देते हैं? कितने नौकरी करने वाले पति पत्नी घर की जिम्मेदारियों को आपस में साझा करते हैं? कितने पुरुष बसों में महिला सीट पर बैठने के लिए बहस करते हैं? कितनी महिला अधिकारियों को यह समझा जाता है कि वो फील्ड पोस्टिंग के लिए उपयुक्त नहीं है? आज ही के अखबार की खबर है कि एक महिला को डायन बताकर खूब पीटा गया। ये मैंने जिस दिन लिखी थी उस दिन की खबर थी। वहीं यह भी देखा कि एक सरकारी कार्यक्रम में कुछ महिला पुलिस कर्मियों को सिर्फ इसीलिए ड्यूटी से रवाना कर दिया गया क्योंकि वो अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर ड्यूटी पर आई थी। कितनी अच्छी दुनिया बना दी है हमने, कितनी संवेदनशीलता हमारे अंदर है, है ना? आश्चर्य होता है जब महिलाओं पर बने चुटकुलों पर खूब हंसने वाले भी महिला दिवस पर बधाई देते हैं। आज घर में काम करने वाली दीदी को मैंने बताया कि आपको पता है कि आज महिला दिवस है। तब उन्होंने कहा कि तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है। मैं भी रास्ते पर यही सोचती आई कि हाँ, एक दिवस मनाने से क्या फ़र्क पड़ता है। फ़र्क तो तभी पड़ेगा ना जब उसकी सोच बदलेगी, और सोच बदलना कोई आसान काम तो नहीं। तो ये महिला का एक दिवस शीर्षक से कविता थी। कल के अखबार में एक खबर थी कि महिला चालक ने, नहीं, महिला ने किसी को टक्कर मार दी। हमेशा खबरें ऐसी आती है कि स्पीड में गाड़ी चल रही थी और उसने टक्कर मार दी। पुरुष चला रहा था या महिला चला रही थी ये नहीं आता है, लेकिन कल के ऑब्वियसली क्राइम क्राइम ही है और उसको जो भी उसका अपराध है वो तो आ, कानून के हिसाब से जो भी सज़ा बनती मिलनी ही चाहिए, चाहे जो भी हो। लेकिन खबर देखिए आप, महिला ने टक्कर मारी, बाकी महिलाएँ नहीं मारती, बाकी चालक मारते हैं। कल महिला ने मारी थी। तो ये हमारा समाज है और यही सोचता है वो कि आ, कैसे चीज़ों को आप किस लेंस से देखते आ रहे हैं। तो आ, एक कुछ सोच रही थी आज ही कि आ, कविता के परे भी कुछ और चीज़ें हैं जो शायद उन पर बात होनी चाहिए। तो मैं उसको भी थोड़ा सा साझा करना चाहूँगी। मेरे साथ मैं बहुत साल गुजरात में रही और जब मैं वहाँ से लौट रही थी, मेरे साथ एक महिला काम करती थी घर में पूरा घर वही संभालती थी। ताराबेन नाम था उनका। तो जब आज मैं सोच रही थी कि आज शाम को बातचीत करनी है, सिर्फ कविताएँ नहीं, कुछ रियल कैरेक्टर्स पर भी बात करनी चाहिए जो हमारे सामने आते रहते हैं, तो मुझे ताराबेन बहुत याद आती हैं। तो मैं पढ़ती हूँ। वे पचास वर्ष की थी ताराबेन। गुजरात में मेरे घर काम करने आती थी। बताती थी कि मम्मी के घर रह रही हूँ। मेरे वजह पूछने पर बताया कि उन्हें माहवारी नहीं होती है, अतः घर वालों ने पढ़ाया नहीं और इस कारण शादी नहीं हो पाई। ये समाज और इसके बनाए नियम न उन्हें समझ आए न मुझे कभी समझ आए। तो अब क्योंकि शादी नहीं हो पाई तो वो अपने भाई के यहाँ रह रही थी और उनकी मम्मी तब ज़िंदा थी। तो वो आगे बता रही थी कि उनकी मदर जो हैं, पिताजी की डेथ हो गई थी तो मदर को पेंशन मिलती थी और मदर ने इन्हें नॉमिनी बनाया था क्योंकि इनका कोई सहारा नहीं था। तो मैं आगे पढ़ती हूँ अपनी कहानी के माध्यम से ही कि खुद घरों में काम करके अपना पेट पालती है, खुल के कहती है कि माँ है आ, कि माँ है जितने माँ के यहाँ रहती हूँ, उसके बाद भाई रहने नहीं देंगे। माँ को इसलिए साथ रखा है भाइयों ने कि पिता की पेंशन माँ के बाद उन्हें मिलती रहे, पर माँ ने मुझे नॉमिनी बनाया है। मैं पूछती थी कि फिर तो आपको ठीक से रखते होंगे ना, ये मैं पूछती थी। तो वह कहती थी कि दीदी ठीक से रखते हैं तो मैं पचास वर्ष की उम्र में ये सब थोड़े करती। गुजरात छोड़ने का निर्णय जब मैंने बताया तो उन्हें बताने की पहले तो मेरी हिम्मत नहीं थी, आ, लेकिन बहुत दिनों तक टालने के बाद आखिर उन्हें बताना ही पड़ा मुझे। तो आ, उन्हें काफ़ी दुख हुआ कि आप चले जाएंगे, आ, मैं कैसे रहूँगी, एक लगाव सा भी हो गया था। मैंने उन्हें अपने साथ लाने की कोशिश भी की, पर इतनी आसानी से अपनी जगहें और उनसे जुड़ी यादें कहाँ छूट पाती है। गुजरात से निकलने के आखिरी दिन जब उनका हिसाब करके उन्हें उनका मेहनताना दिया तो वो मुझे कुछ देर रुकने का बोलकर तुरंत घर से दौड़कर कहीं चली गई। कुछ देर बाद जब वह लौटी तो उनके हाथ में एक फ़ोटो फ्रेम थी और आंखों में आंसू।
मेरे दिए हुए पैसों से ही मेरे लिए ढेर सारी यादें खरीद कर ले आई वो। आज भी घर में रखी हुई वो फो, वो फ़ोटो फ्रेम मुझे उनकी याद दिलाती है। उसके बाद मैंने कितनी बार उनसे संपर्क करने और गुजरात गुजरात जाने पर मिलने की कोशिश की, पर उनका कोई रिश्तेदार ना तो उनके नंबर दे पाया और ना ही पता बता पाया। मुझे नहीं पता कि वो इस दुनिया में अभी हैं भी या नहीं, पर उनकी यादें मेरे दिल में हमेशा सुरक्षित रहेंगी। मैं आज भी चाहती हूँ कि वो तारा और ऐसे अनेक तारे जो हम जाने अनजाने बुझा देते हैं, हमेशा चमकते रहे। तो और ये सब सच्ची चीज़ें हैं कि और ऐसी मैंने और भी कई महिलाओं को, लड़कियों को देखा है कि मेंस्ट्रुएशन नहीं होने की वजह से आ, ये सोच लिया जाता है कि अब उनकी ज़िंदगी का क्या महत्व है, वो तो बेकार ही है, जैसे कि वो रिप्रोडक्शन की मशीन ही हो बस, और कोई और कोई पर्पज़ नहीं है ज़िंदगी का बस इसके सिवाय। तो आ, आ, ये आ, एक कविता थी। आ, आप लोग अपनी प्रतिक्रिया देते रहेंगे तो मुझे पता चलेगा कि मैं ठीक जा रही हूँ या आ, कहीं कुछ और चेंज करना चाहिए तरीका। एक और कविता है, सॉरी एक छोटी सी असली कहानी है और उसका नाम है कविता। लड़की का नाम कविता है। तो मैं पढ़ती हूँ, ये छोटा छोटी सी कहानी है। हाँ, यही नाम था उसका, कविता, पर उसे घर वाले नाम बिगाड़ कर ही बुलाते थे। उसका रंग बहुत गहरा था और यही रंग उसके जीवन में अभिशाप बना। पैदा हुई तब से वह किसी को पसंद नहीं थी। उसकी दादी उसकी माँ की गोद से उसे अक्सर छीन लेती थी। ये मैंने अपनी आंखों से देखा था। उसे अपनी माँ का दूध भी पूरा नसीब नहीं हुआ। उसकी माँ पर काफ़ी जुल्म ढाए गए थे। बड़ी तो वह ज़रूर हुई, पर मैंने उसे कभी खेलते नहीं देखा। हमेशा चुप सी रहने वाली लड़की जिसकी आवाज़ मैंने आज तक नहीं सुनी है। उसे हमेशा घर के काम करते हुए ही देखा है अब तक, या फिर घर की दहलीज पर चुपचाप खड़े कुछ सोचते हुए। पता नहीं क्या सोचती रहती थी वो। कुछ समय पहले पता चला कि उसकी शादी हो गई है। मुझे बाल विवाह सा लगता है वो, शादी नहीं बल्कि एक समझौता सा दिखता है। अब उस चुप सी रहने वाली लड़की पर कुछ और जिम्मेदारियां आ गई है जो उसकी अंतिम सांस तक उसे उठानी होगी। कभी कभी सोचती हूँ कि क्या उसके जीवन को जीवन भी कहना चाहिए हमें। ये कैसी दुनिया बना दी है हमने जहाँ रंग, जाति, धर्म, क्षेत्र के आधार पर इस कदर भेदभाव होता है कि इंसान इंसान ही नहीं रहता। ये भी सच्ची घटना है और मैं उसे अक्सर देखती हूँ कि वो चुप खड़ी है और बोलने की हिम्मत नहीं कर पाती हूँ। मुझे लगता है हम सब गुनहगार हैं ऐसे बच्चों के और ऐसी महिलाओं के। तो हाँ आप लोग कमेंट बॉक्स में कुछ लिखते रहिएगा। मुझे पता नहीं चल रहा है कि आ, सब ठीक चल रहा है। तो आ, मैं सबरीमाला मंदिर के में प्रवेश को लेकर जो पाबंदियाँ लगाई गई है महिलाओं के ऊपर काफ़ी काफ़ी हमारे गाँवों को हरा करती है वो। वैसे तो जाना ही नहीं चाहिए ऐसे मंदिरों में, लेकिन फिर भी जो जाना चाहता है उसे क्यों नहीं जाना देना चाहिए, सिर्फ कुछ कारणों की वजह से जो बहुत स्पष्ट बायोलॉजिकल रीजंस हैं। तो मैंने उस पर एक कविता लिखी थी, पाबंदियाँ सबरीमाला मंदिर में प्रवेश को लेकर। तुम्हें ऐसे मंदिरों में आखिर जाना क्यों है जहाँ तुम्हारा जाना पाप हो? अपने अपमान का घूंट पीकर भी तुम किसको पूजना चाहती हो? और औरत, तुम भूल गई कि तुम खुद एक देवी हो। अपने आप को इज्जत दो और पहले अपनों को अपनी इज्जत करना सिखाओ, तभी वो समझ पाएंगे कि असली मंदिर कहाँ है और पूजनीय कौन है। मूर्तियों को पूजने वालों को अपनी हिम्मत और ताकत का एहसास करवाओ और बताओ कि उनका वजूद भी तुम ही से है। जिस उम्र से उन्हें तकलीफ है, उसी उम्र में तकलीफें सहकर पैदा किया है तुमने उन्हें। आज जो तुम्हारे ऊपर पाबंदियां लगाने चले हैं, काश तुमने भी लगा दी होती उन्हें पैदा करने पर पाबंदी, तो आज ना उनका अस्तित्व होता और ना ही उनकी पाबंदियां। ये सबरीमाला मंदिर में प्रवेश को लेकर है। आ, शुक्रिया मैम। तो मैं आगे बढ़ती हूँ। मैं मैं जिस हम अक्सर अब जो भारत में देख रहे हैं कि धर्म के नाम पर सरकारें आ जाती है, धर्म के नाम पर जाने क्या क्या हो जाता है, हम एक दूसरे से नफरत कर लेते हैं। तो आ, मेरे गांव में एक चाची आती थी आ, शहर से कुछ चीज़ें बेचने। आ, चाची वो मुस्लिम थी, मैं बहुत छोटी थी, हमें तो फ़र्क ही पता नहीं चला कभी कि वो मुस्लिम थी। सभी चाची बोलते थे और हम सब भी चाची बोल, मेरी दादी भी चाची बोलती थी तो मेरी मम्मी भी और हम सब भी। मेरी वो चाची मेरी दादी की बहुत अच्छी सहेली थी। जब वो आती शहर से तो क्योंकि मैं बहुत छोटी थी तो मेरे लिए अक्सर शहर से कुछ ना कुछ खाने का लेके आती वो, और मैं बहुत चाव से खाती। मेरी दादी उन्हें कभी बिना खाना खिलाए घर से जाने नहीं देती थी।
और वो पूरे गांव में आ, कुछ ना कुछ चीज़ें तो आ, बेचने के लिए आती थी, लेकिन इस कदर का रिश्ता बना कि मुझे याद है कि आ, पापा और हम सब उनके घर भी जाते थे, उनके सब बच्चों की शादियों में जाना आना। आ, कभी लगा ही नहीं कि वो अलग किसी धर्म से है और हम किसी अलग धर्म से हैं और हमें आपस में ये मेलजोल नहीं करना चाहिए। तो आ, आप समझ पा रहे होंगे कि मेरा इशारा किस तरफ है। हम ऐसे ही होते हैं, वो भी आ, प्यार जब देते हैं तो प्यार मिलता भी है, बिना किसी बैकग्राउंड को सोचे। लेकिन आज का जो मैं भारत देखती हूँ और आज की जो लोगों के माइंडसेट देखती हूँ तो जिनमें बहुत क्लियर दिखता है कि आप किसी और धर्म से कितना लगाव रखते हैं, आपके कितने धर्मों के या जातियों के दोस्त हैं। आ, तो मुझे कभी नहीं लगा, मुझे चाची हमेशा याद आती है और शायद आगे चल के मैं उन पर कुछ लिखूं, क्योंकि आ, उनके साथ हम खेलते थे, वो हमारे लिए छोटी मोटी ज़रूरत की चीज़ें शहर से ले आती थी, वो घर में हम लोग साथ बैठ के खाना खाते थे, कभी ऐसा फ़र्क नहीं दिखा। पता नहीं क्या ऐसा भारत फिर बन सकता है कि खूब चाची चाचा हम सब मिलजुल के रहें। तो ये मैंने बहुत महसूस किया और इसीलिए मुझे लगता है कि अगली किसी कविता का, मेरी किसी कविता का किरदार मैं उन्हें ही बनाऊंगी और वो सचमुच एक बहुत रियल अनुभव होगा। तो आ, मेरी एक सहेली थी, बेस्ट फ्रेंड थी मेरी, जिसका नाम इरम था, जिसका मतलब होता है जन्नत, स्वर्ग। था बोल रही हूँ क्योंकि वो अब इस दुनिया में नहीं है। आ, वो मुस्लिम थी, पर जैसा मैंने कहा हमें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि वो कौन मुस्लिम और कौन हिंदू और कौन कौन। हम साथ पढ़ते थे। मैं गांव से शहर जब जाती थी, आ, हम लोग एक साथ जब स्कूल जाते थे तो पैदल पैदल जाते थे। उसके पास साइकिल होती थी और मैं बस से जाती थी, तो वो साइकिल चलाती नहीं थी। हमें अच्छा लगता था एक दूसरे के साथ पैदल पैदल लंबा सफ़र करते हुए जाना, और जब मैं फिर बस से चढ़ के आ जाती तो वो साइकिल से अपने घर चली जाती। बहुत दर्दनाक अंत उसका हुआ कि वो बेटियां थी तो उनके पेरेंट्स का डिवोर्स करा दिया गया, फोर्सफुल डिवोर्स, और दोबारा शादी करवाई गई। और उस डिप्रेशन में आके मैंने मेरी दोस्त को खो दिया। वो जो अक्सर मेरी परवाह करते हुए, मैं थोड़ी वर्कोहोलिक टाइप की रही हूँ, कई बार खाना भी छूट जाया करता रहा है, तो वो मुझे अक्सर फ़ोन करती थी लंच टाइम में कि बस मैं याद दिला रही हूँ कि तुम खाना खा लो, भूलना मत। कुछ वक्त हुआ और उसका फ़ोन ही नहीं आया, तो मुझे लगा कि क्या हुआ, अब की बार घर जाऊंगी तो उससे मिल के आऊँगी। जब घर आई तो एक दिन पता चला कि उसकी डेथ हो गई है।
जब मैं उसके घर गई तो मैंने देखा कि जब वो चली गई तो उसकी मदर का अब कौन है, क्योंकि उनका कोई सहारा नहीं रहा। तो मुझे लगा कि ये एक ज़िम्मेदारी है। हम अक्सर कहते हैं महिलाएँ महिलाओं की दुश्मन होती है, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। मेरे को तो कितनी ही महिलाओं ने यहाँ तक पहुँचाया है और आ, मुझे लगा कि अब वो तो अपनी दोस्त तो नहीं रही, लेकिन इन्हीं में अब अपनी दोस्ती खोजनी है। और मैंने एक मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी के नाते उनको सपोर्ट करना शुरू किया। वो कहाँ रहती हैं, क्या करती है। तो एक दिन उनकी आँखों का ऑपरेशन करवाना था, तो उनके जो सो कोड रिश्तेदार थे वो तो कोई इंटरेस्टेड नहीं था, वो अकेली ही रहती हैं, आज भी अकेली रहती हैं। तो हम लोग ने तय किया कि ठीक है, मैं छुट्टी लेके आऊँगी और फिर मैं ऑपरेशन करवाऊँगी आपका, मैं लेके जाऊँगी आपको अस्पताल में, साथ रहूँगी, सब कुछ करूँगी। जब मैं अस्पताल उनको लेके गई, हाँ, और मेरे सामने एक अंकल बैठे हुए थे अपने दोस्त के साथ, बुज़ुर्ग थे दोनों ही, उनका दोस्त को लेके वो ऑपरेशन, कैटरेक्ट का ऑपरेशन करवाने आए। तो मैंने जब उनको कहा कि बातों बातों में परिचय हुआ, तो उन्होंने पूछा कि आप कौन हैं? तो आंटी ने बोला कि ये मेरी सब कुछ है। तो मैंने अंकल को पूछा, अंकल आप किसके साथ आए हैं, कौन है आ, आ, आपके साथ? तो बोले, मैंने कहा, आंटी ने बोला कि मेरा कोई नहीं है तो ये हैं। तो अंकल का सामने से जवाब था कि इनके सब हैं लेकिन कोई नहीं है। आप गौर करिएगा, मुझे वो लाइन यूँ की यूँ याद है कि मेरे दोस्त के सब हैं लेकिन कोई नहीं है, इसलिए ऑपरेशन कराने दोस्त का मैं आया हूँ। जैसे आप आई हैं अपने दोस्ती के लिए, वैसे मैं आया हूँ अपने दोस्त के लिए। तो हमें ऐसा इंसान बनना है कि आ, बिना किसी बैकग्राउंड को, बिना किसी आधार को कि कौन सा धर्म, कौन सी जाति, आ, यही इंसानियत बरकरार रखनी है। तो मुझे इरम आज भी याद आती है। ताराबेन ने जो फ़ोटो फ्रेम मुझे गिफ्ट की थी उसमें इरम का फ़ोटो है, है ना, कितनी रुचिकर बात। तो आ, नहीं होती औरतें औरतों की दुश्मन। अगर वो पेट्रियार्की या पितृसत्ता की कैरियर है तो बात अलग है, लेकिन आ, कई लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और वो आ, दूसरे को आगे बढ़ने में मदद ही करते हैं। और हमें अगर जहाँ ऐसा नहीं होता है, मुझे लगता है वहाँ हमें ये बदलाव ज़रूर करना चाहिए। तो आ, आगे बढ़ते हैं, एक और आ, कविता पढ़ती हूँ मैं।
जिसका औरत सिर्फ एक देह है यहाँ, यातनाओं से भरी हुई या मनोरंजन मात्र के लिए। ये बोले, ये सोचे, ये तर्क वितर्क करे, ये सपने देखे, ये उन्मुक्त हंसे, ये आकाश में उड़े, ये खुल कर जीना सीखे, उससे पहले ही काट दिए जाते हैं उसके पर। उसकी इच्छा की कोई जगह नहीं यहाँ। बस ये वो करे जो उसे कहा जाए, ना उसके आगे सोचे ना उसके पीछे। बच्चे पैदा करने की मशीन सी, जिसकी कोख का मालिक भी कोई और होता है। कोख में क्या पले ये निर्णय भी कोई और लेता है। एक मुफ्त मजदूर जो लादे रहती है हर वक्त एक बोझ जिम्मेदारियों का। जीती है इस खुशफहमी में कि सब उसके अपने हैं यहाँ और उसके बिना नहीं चलेगा ये संसार। लेकिन घर और संसार सब चलता है यहाँ। नहीं मायने रखते उसके पसंद नापसंद, खपती रहती है वो हर वक्त सब कुछ सहेजने में। छूट जाते हैं बस कहीं वो खुद और उसका वजूद। तो ये औरत के शीर्षक से कविता है। अभी हाथरस ने कईयों को झकझोर दिया। हालाँकि ऐसी घटनाएँ आए दिन होती जा रही है हमारे समाज में, लेकिन और ये अनफॉर्चुनेटली ये कम नहीं हो रही है। तो कुछ उसी दर्द को महसूस करते हुए मैंने कविता लिखी थी और आप में से कई पुरुष साथी इसे सुनेंगे और मुझे लगता है कि आ, आ, नहीं पता मुझे कि आप कैसा महसूस करेंगे, लेकिन हाँ ये एक दर्द है जो हम महसूस करते हैं महिलाएँ, तो मैं साझा करती हूँ आप सबके साथ। आप अपने विचार ज़रूर व्यक्त करिएगा। इसका टाइटल है, आप मर्द से इंसान कब बनोगे। आप मंदिरों को बनाओ और देवियों की मूर्तियों की पूजा करो और फिर मंदिरों में हाड़ मांस की बनी देवियों का प्रवेश निषेध कर दो। जिन्होंने आपको जन्म दिया उन्हीं बेटियों को कभी सती, कभी दहेज, कभी प्यार करने की सज़ा के तौर पर या कभी अपने विरुद्ध हुए अत्याचारों के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए मार दो। उन्हें अधिकार देने की बजाय उनका दान कर दो। वो संपत्ति का अधिकार मांगे तो उनसे रिश्ते तोड़ लो। यही आपका न्याय है। दूसरी जाति के लोगों को अछूत मानो और फिर उसी जाति की महिलाओं से दुराचार करो। तब आप तो पवित्र हो जाते हो और उन महिलाओं के चरित्र को दागदार बताते हो। बहुत घमंड है यदि आपको अपने मर्द होने पर, तो ज़रा बताओ कि ऐसा कौन सा काम आपने किया जो आपको गर्वित महसूस करवाता है। आप जो अपना गीला टॉवेल भी खुद उठाने में असमर्थ होते हो, अपने आप को इंसान भी कैसे मानते हो?
सारा बोझा तो आपका कोई औरत ही ढोती है, माँ, बहन या बीवी के रूप में। आप जो आराम से पसर कर टीवी पर वहशी और कातिलाना बहसें देखते हो, वास्तव में वैसे ही होते जा रहे हो। आपको ज़रा सा भी इल्म है कि कैसे हर प्रकार का बोझ आप उन औरतों और बच्चियों पर लादते हो? आप अपने आँगन की कलियों को सबसे पहले खुद कुचलते हो। जब नन्हे नन्हे हाथों में कलम की बजाय झाड़ू पकड़ाते हो, एक खूंखार भाई बनकर उसके बचपन की चौकीदारी करते हो, हुक्म ऐसे झाड़ते हो जैसे आपकी अपनी माँ या बहन आपकी बंधुआ मजदूर हो। जो औरत घर में सबसे पहले उठती है और सबसे आखिरी में सोती है, वो घर और बाहर दोनों तरफ खपती है। आप जैसे मर्द उन पर हर प्रकार का हुक्म बजाकर उनसे अपनी सेवा करवाते हो। वो बच्चों के संग संग निहायती बिगड़ेल पति और बेटों को भी पालती है। हाँ, वही तो पालती है आप सभी को। किसी और गलतफहमी में मत रहना आप लोग। असली मेहनत वही करती है जिसका भुगतान आप गालियों और अत्याचारों से करते हो। आप लोगों के लिए चाय, खाना, कपड़े, सफाई, बर्तन और भी न जाने घर और खेत खलिहान और बाहर के कितने अनगिनत काम करती है। आप इतने समझदार तो हो ही कि यह भी जानते हो कि बाजार में इन सभी कामों की कितनी कीमत चुकानी पड़ती है। ये जो आप टीवी के सामने पसर कर अपनी पत्नी, बहन या बेटी से चाय या गर्मा गर्म खाने का ऑर्डर करते हो, अचानक कई दोस्तों को खाने पर बुला लेते हो या कुछ कुछ घंटों में चाय का ऑर्डर देते रहते हो, उनके हाथ से किताब छुड़वा कर उनके हाथ में पोछा थमा देते हो, उनकी पढ़ाई को बार बार कोसते हो, उनकी बनाई सब्जी या किसी भी चीज़ में मीन मैक निकाल देते हो और कई बार तो बर्तन तक फेंक देते हो, तो ज़रा बताओगे कि आपने अब तक उनके लिए क्या किया है? अपने शरीर के कुछ ही अंगों को पाकर आखिर आप मर्द क्यों बनना चाहते हो और कुछ ही अलग अंगों के आधार पर औरत को कमज़ोर कैसे मान लेते हो? वो कई हड्डियाँ तुड़वाने जितना दर्द सहकर आपको पैदा करती है। आप ये दर्द एक हड्डी तुड़वा कर भी महसूस नहीं कर पाओगे। जो काम दिन भर आपके घर की औरतें करती है, क्या वो आप करके दिखा सकते हो? जब औरत घर से बाहर निकलकर कंधे से कंधा मिलाकर चल सकती है, तो आप घर के कामों में योगदान क्यों नहीं कर सकते? ये औरत की मदद नहीं है भाई, इस गलतफहमी में भी मत रहना कभी। वो घर जिसमें आप रहते हो वो आपका भी उतना ही है जितना उस घर में रहने वाली महिलाओं का। क्या कभी कोई हक छोड़ा है आपने आज तक? कब तक स्टैम्प ड्यूटी के चक्कर में उसके नाम संपत्ति रजिस्टर करवाते रहोगे? कब दिल से इज्जत देते हुए आप अपने घर के कामों में अपना योगदान दोगे? कब उसके पति से उसके साथी बनोगे? ये जो बेटी के लगाए पोछे पर आप रौंद कर चलने लगते हो ना, ये भी मेरी नज़र में जुर्म से कम नहीं है। वास्तव में आप उसके कोमल हाथों और उसकी मेहनत को कुचलते हो ये करके। कभी खुद घर की सफाई की है या अपने बेटों से करवाई है?
ये जो उसकी पढ़ाई को लेकर बार बार टोकते हो ना, तब आप उसके मानवाधिकारों का हनन कर रहे होते हो। जब आप अपने झूठे बर्तन टेबल पर ही छोड़ देते हो ना, तब आप उस स्त्री के ऊपर और भार तो बढ़ाते ही हो, साथ ही ऐसे सभी कामों से यह भी महसूस करवाते हो कि वो आपसे कमतर है। आप भी तो अपना हर प्रकार का गुस्सा अपने घर की बच्चियों व महिलाओं पर ही निकालते हो। आपका बेटा भी यह सब देख रहा होता है, उसे भी पता चलता है कि माँ और बहन के साथ ऐसा ही व्यवहार उचित है, उन्हें इज्जत देने की भला क्या जरूरत है। जब वो बेटा अपने घर से निकलता है तब उसे अन्य बच्चियाँ व महिलाएँ भी वैसी ही कमतर प्रतीत होती हैं और तब वो उन पर हावी होने की कोशिश करता है। कभी छेड़छाड़, एक तरफा प्यार, रेप और असफल होने पर एसिड अटैक या हत्या। इज्जत क्यों देनी है उन्हें? जब उन्हें अपने घर की महिलाओं के साथ इज्जत का व्यवहार देखा ही नहीं तो ये सब क्यों करना है बाहर? मैंने ऐसे कई लोगों और बच्चों को देखा है जो गुस्से में या सामान्यतया भी हर बात में माँ और बहन की गाली से ही शुरू, हर बात माँ और बहन की गाली से ही शुरू करते हैं। क्या आप भी उनमें से एक हैं? अगर हाँ, तो अगली निर्भया, मनीषा, आसिफा या किसी और बेटी के साथ होने वाले दुराचारों के बराबर दोषी आप भी हैं। मेरी नज़र में उनसे बड़ा अपराध आपका है। वो किसी अन्य ग्रह से आने वाले प्राणी तो नहीं है ना? आप और आपके जैसी मानसिकता ने ही उन्हें बलात्कारी और अत्याचारी बनाया है। आपने अपने बेटों को समाज में जीने लायक नहीं बनाया और इसी वजह से वे दूसरों के सम्मानपूर्वक जीवन की राह में रोड़ा बनते हैं। आप भी वही हो वास्तव में। अगर इस गलत इस गलत फहमी में हो कि मर्द औरत का रक्षक है, तो ज़रा इतिहास और वर्तमान घटनाओं पर नज़र डाल कर देखो कि कितने मर्दों के सामने उनके घर की महिलाओं के साथ दुराचार हुआ है और फिर भी वो कुछ नहीं कर पाए। गलतफहमियों से जितनी जल्दी बाहर आ जाओगे उतना ही बेहतर होगा। ये समाज भी तभी बदलेगा और बेटियाँ भी तभी बचेगी। अब मेरे एक सवाल का जवाब दो और बताओ कि वास्तव में मर्द हो क्या और मर्द से इंसान कब बनोगे? तो ये एक कविता थी। कुछ वक्त पहले मैं एक मल्टीनेशनल कंपनी से रिटायर्ड एक अधिकारी से बात कर रही थी, जो ये अक्सर हम लोग सुनते हैं आए दिन, हम बेटा और बेटी हमारे लिए समान है। तो जब मैंने पूछा कि समानता, अच्छा अंकल ऐसा है क्या, आप भी समानता में विश्वास रखते हैं? तो हाँ हाँ बिल्कुल। तो फिर मैंने पूछा आपकी प्रॉपर्टी किसके नाम पर रजिस्टर्ड है? तो उन्होंने कहा बाकायदा पत्नी के नाम पर। तो मैंने कहा उन्हें पता है क्या कि उनके नाम पर ही रजिस्टर्ड है? तो कि हाँ ऐसे पता है। तो मैंने कहा अच्छा तो फिर आप अपनी बेटी के लिए भी यही सोचते होंगे। तो तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया।
तो हम हम में से कई लोग ये देखते हैं और अक्सर देखते हैं कि स्टैम्प ड्यूटी के नाम पर आप महिला के नाम पर रजिस्टर्ड तो करा देते हैं, लेकिन उस महिला को ही नहीं पता होता है कि अच्छा ये प्रॉपर्टी मेरे नाम पर रजिस्टर्ड है। हम हम बहुत चतुराई से चीज़ों को टाल जाते हैं कि जब तक टलता है तब तक टलने देते हैं इन चीज़ों को। बराबरी कहाँ से आती है? जब घर में बेटे को बेटी बोल दिया जाता है या बेटी जब कुछ कर रही होती है तो उसे प्यार से बेटा या कुछ और बोल दिया जाता है। जब वो आत्मनिर्भर होती है तो आप तो अब आप तो मेरे बेटे बन गए हो बस अब। क्यों बेटी बेटी ही क्यों नहीं रह सकती? आप प्यार से उसे बेटी ही क्यों नहीं बुला सकते? या वो जब आत्मनिर्भर बनती है तब भी उसे आप बेटी की तरह एक्सेप्ट क्यों नहीं करते हो? क्यों आपको ऐसा लगता है अच्छा वो अब बेटे की बराबरी कर ली है उसने, आत्मनिर्भर बन गई है तो? तो हम, हमारी छोटी छोटी चीज़ों में ये जो सोच दिखती है, ये ये नहीं बदलेगी तो हमारे घर में हम बहुत स्पष्ट संदेश देते हैं कि कौन एक पावर को एंजॉय करता है और कौन बिल्कुल पावरलेस है। और जब जब वही बच्चा घर से बाहर निकलता है, उसे पता है कि मैं घर में भी पावरफुल हूँ और बाहर भी मैं वो पावर रखता हूँ, तो वो हावी होने की कोशिश करते हैं। बराबरी हमने घर में सिखाई क्या कभी? हम ज़रूर डेमोक्रेटिक सोसाइटी में रहने की बात करते हैं कि ये देश डेमोक्रेटिक है, कंट्री है हमारा। क्या हमारे घरों में डेमोक्रेसी है? हम घरों में इक्वालिटी को मानते हैं? हम ऐसी कोई चीज़ भी प्रैक्टिस करते हैं जो हमारा संविधान कहता है? हमारे घरों में ऐसा कुछ होता है क्या? नहीं होता है तो ये देश डेमोक्रेटिक कैसे बनेगा? तो जितनी कविताएँ मैं लिख रही हूँ, जितनी कई और लिख रहे हैं, जितने हर आए दिन अखबार जिन खबरों से भरे रहते हैं, ये भरे रहेंगे। मानसिकता नहीं बदली अगर हमारी तब तक। तो आ, उस पर ज़रूर काम करने की ज़रूरत है, वरना ये आए दिन होता रहेगा। हम आवाज़ नहीं उठाते हैं, अपने अधिकारों के लिए लड़ते नहीं हैं। मैं आपको एक उदाहरण देती हूँ जो मुझसे कहा भी गया था कि उसे ज़रूर साझा करना चाहिए। जैसा आप लोगों को मैंने बताया है कि मैं एक किसान परिवार से आती हूँ, तो अभी कुछ वक्त पहले जुलाई में मुझे एक दिन मेरे पिताजी का फ़ोन आता है और वो ये कहते हैं कि 2019 में खरीफ फसल का बीमा हुआ था, फसल प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत, और जहाँ पे ये फसलें ख़राब हो जाती है उस जिसने वो बीमा कराया होता है उसको उसका क्लेम मिलना होता है। तो मिला नहीं, तो उन्होंने बैंक में गए वो, क्योंकि बैंक ही करता है ये सब, किसानों को लिए बैंक ही सिर्फ एक ज़रिया है, उन्हें नहीं पता कि कौन सी कंपनी है क्या करती है। तो जब वो बैंक में गए तो बैंक वालों ने उनको टाल दिया। किसान जब बैंक जाते हैं तो उन्हें कैसे टाला जाता है और आगे उनके साथ क्या होती है, ये इस पूरे चर्चा में आपको दिखाई सुनाई देगा। तो जब वो बैंक पहुँचे कि भाई आपने हमारा प्रीमियम काटा है और हमारी फ़सलें ख़राब हुई है, सर्वे हो चुका है पटवारी के द्वारा, तो हमें क्लेम कब मिलेगा? बैंक वालों ने उन्हें टाल दिया ये कह के आप बीमा कंपनी से बात करो। किसानों को ये भी नहीं पता होता है कौन सी बीमा कंपनी, किससे बात करनी है उसमें। तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम क्योंकि जयपुर में हो तो एक बार ये नंबर है, लैंडलाइन नंबर है कोई जो बैंक वालों ने दिया है कि आप इस पे बात करो, लेकिन ये कोई नहीं उठाता है। तो तुम ज़रा अगर इनका ऑफिस वगैरह ढूंढ के इनसे मिल पाओ तो शायद कुछ मदद हो जाएगी। तो मैं मैंने भी उसी नंबर पर बातचीत की, कोई नहीं उठाया है। खूब बार कॉल किया कि मैं बातचीत कर पाऊँ, पर किसी ने नहीं उठाया। फिर मैंने गूगल पर सारी चीज़ें सर्च की उस कंपनी से जुड़ी हुई, तो मुझे वहाँ के रीजनल मैनेजर का नंबर मिला उस इंश्योरेंस कंपनी के। तो मुझे लगा कि अगर मैं एक टिपिकल किसान बन के बात करूँगी तो ये मुझे रेस्पॉन्ड नहीं करेंगे। तो मैंने पहले तो उनको ईमेल किया और उसमें लिखा कि ये डिटेल्स हैं और ये क्लेम नहीं मिला है, तो आप प्लीज़ रिटर्न रिप्लाई में ये एक्सप्लेनेशन दीजिए कि ये क्यों नहीं मिला है। और उसके बाद मैंने उन्हें कॉल किया। वो तुरंत मेरा कॉल काट ना दे उसके लिए मुझे अंग्रेज़ी भाषा का उपयोग करना पड़ा और उनको मैंने ये कहा कि आप जो हैं मैंने आपको मेल भी किया है और ये क्यों नहीं हो पाया है, आप मुझे इसका जवाब दीजिए। तो उन्होंने मुझे कहा कि ठीक है, हम आपको मेल के थ्रू रिप्लाई देंगे। क्योंकि ये एक लिखित प्रक्रिया हम शुरू कर चुके थे, मेल ऑफिशियल रिकॉर्ड के तौर पर देखा जाता है, तो उन्होंने दो दिन बाद मुझे एक मेल किया कि क्योंकि मैंने घर के ही कुछ सदस्यों का डिटेल्स उसमें दिया था, आधार वगैरह जो मेरे पास था, उन्होंने उन्होंने मुझे दिया कि एक का क्लेम तो हो गया है और हम वो अब देंगे। आप देखिए, पिछले साल 2019 का जुलाई का क्लेम 2020 जुलाई तक कुछ नहीं हुआ उसका। तो फिर इंश्योरेंस क्यों करवाता है किसान? साल भर तक आपने उसके इन्वेस्टमेंट या उसके जो जितनी चीज़ें फसल का जो नुकसान हुआ है, आपने रत्ती भाई भरपाई नहीं की। उसके बाद तो दो फसलें और निकल गई और उसके बाद तीसरी की बारी फिर आ गई। तो साल भर तक किसान इंतज़ार करता है, उसके बाद भी जब उसे कोई सूचना नहीं मिलती है तो वो खुद प्रयास करते हैं कि क्या हुआ, और उसके बाद ये पता चलता है कि अच्छा आ, ये क्लेम जो है अभी तक नहीं मिल पाया। तो बीमा कंपनी ने जो है मुझे ये कहा कि आपने तीन लोगों की डिटेल्स भेजी है, उसमें से एक का हम आने वाले एक सप्ताह में करवाएँगे। आप सोचिए कि अगर मैं वो मेल भी ना करती तो वो क्लेम आ, आता क्या? तो क्योंकि वो मैंने बाकायदा रिटर्न फॉर्म में ले लिया था और मैंने उस ईमेल को बैंक को, क्योंकि मैं सरकार में काम की हूँ तो मुझे पता है, मैंने बैंकों के साथ लाइजनिंग वगैरह भी किया है और गवर्नमेंट में होने के नाते बहुत सारे हमने साथ में प्रोजेक्ट्स वो किए थे, तो मुझे पता है कि इनके स्टेट लेवल पे कौन होता है और कौन कौन होता है पूरा स्ट्रक्चर। तो मैंने जो स्टेट लेवल बैंकर्स कमेटी है उसको लिखा, मैंने बाकायदा इंश्योरेंस कंपनी को राइटिंग में लिया, कंसर्न बैंक की ब्रांच को लिया, एसबीआई था तो एसबीआई के जो रीजनल ऑफिस है उसको भी लूप में रखा। ऐसा कोई स्टेक होल्डर नहीं छोड़ा जिसको ये ना पता चले कि ये हुआ। इंश्योरेंस कंपनी ने बहुत क्लियरली बोल दिया कि हमने एक का ही हमारे पास डिटेल्स आई है, बाकी तीन में से और बाकी दो का नहीं आया, इसलिए हम नहीं कर रहे हैं। जब हमारे पास कोई बीमा हुआ ही नहीं है, जानकारी बैंक से आई नहीं है, तो क्लेम किस बात का? आपको आश्चर्य होगा ये जानकर कि तीनों का प्रीमियम कट चुका था और बैंक ने गलती से, गलती नहीं, कई किसानों का डेटा अपलोड ही नहीं किया जो करना था उन्हें, और ताकि उन्हें क्लेम मिलता। आजकल सारी प्रक्रिया हम सब देखते हैं कि ऑनलाइन है, तो बैंकों को जो प्रोसेस करना था उन्होंने नहीं किया और आसानी से पल्ला झाड़ लिया और अब वो रिटर्न में कोई जवाब नहीं दिया। एसबीआई ने आज तक रिटर्न में कोई जवाब नहीं दिया। तो ये प्रक्रिया आगे बढ़ी। इस दौरान क्या हुआ, संसदीय समिति इस फसल बीमा योजना का एक पार्लियामेंट्री कमेटी एनालाइज एनालिसिस कर रही थी और उन्होंने जनरल पब्लिक से सुझाव मांगे। तो मुझे नहीं पता कि कितने लोगों ने सुझाव दिए होंगे, मुझे थोड़ा डाउट लगता है क्योंकि पेपर में बस आ गया था और कितने लोग पेपर पढ़ते हैं, कितने किसान पेपर पढ़ते हैं, या अगर पढ़ भी लें तो कितने लोग उसको जवाब दे दिए होंगे, मुझे थोड़ा उसमें संशय दिखता है। तो मुझे लगा कि ये बहुत सही मौका है कि इस इस बीमा योजना में जितने भी फ्लॉज हैं उनके, उन पर गवर्नमेंट का ध्यान आकर्षित किया जाए। तो मैंने एक लंबा चौड़ा उनको मेल लिखा और उसमें बहुत सारी चीज़ों को शामिल किया कि इतने सजेशंस हैं जो आपको ज़रूर इस योजना में इनकॉर्पोरेट करते, करना ही चाहिए, वरना ये स्कीम फेल है। तो तो एक प्रयास तो उस फ्रंट पे किया कि भारत सरकार में जो संसद की समिति थी उनको भेजा। मैंने हमारे ज़िले के लोकल जो एमपी हैं सांसद, उनको भी अप्रोच करने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं कर पाए, उनके पास वक्त नहीं था। ऐसा उनके जो प्रवक्ता है, उन्होंने कहा कि अभी जो है साहब के पास वक्त नहीं है। तो मैंने कहा वक्त कब होगा किसानों के लिए? फिर मैंने कहा आप भेज देंगे क्या? तो उन्हें लिखना, उन्होंने कहा आप ही लिख के भेज दीजिए तो हम वो का वो भेज देंगे आगे। चलो मुझे लगा कि ठीक है, उन्हें इतना आइडिया नहीं है और ज़्यादा क्लियरिटी मेरे पास है, मैं ही लिख के दे देती हूँ। मैंने लिख के उनको दे दिया कि उन्हें सिर्फ भारत सरकार को अपने सिग्नेचर से भेजना था, एग्रीकल्चर मिनिस्टर को। उन्होंने वो भी नहीं किया। मैंने राजस्थान स्टेट के एग्रीकल्चर सेक्रेटरी और कमिश्नर को अप्रोच किया कि ये क्यों नहीं हुआ और ऐसे कितने किसान हैं जो वंचित रह गए हैं राजस्थान में, तो उन्हीं के पास कोई डेटा नहीं है। तो इस पूरी स्कीम में जितने स्टेक होल्डर्स हैं सभी की अपनी अपनी दुनिया है, किसी का किसी से कोई लिंक नहीं है। कहीं कुछ फ्लो दिखता है तो वो दूसरे पर आसानी से जिम्मेदारी डाल देता है। तो इंश्योरेंस कंपनी ने बैंक पर डाल दी, बैंक ने कह दिया कि भाई हमारे पास तो आधार ही नहीं आए। अब अच्छा, आधार अगर किसानों ने जमा किए थे तो कोई भी बैंक रसीद नहीं देता है उनकी कि हाँ ये आ गए हैं तो हमारे पास जमा हो गए हैं। आप बहुत आसानी से मौखिक रूप से किसानों को कह देते हैं कि आपने तो दिया ही नहीं। अब किसान उस मौखिक का क्या जवाब लाएगा कि दिया कि नहीं दिया। तो उन्होंने बहुत आसानी से ये कह दिया मौखिक रूप से नहीं नहीं आपने आधार कार्ड दिए ही नहीं, या आपका डेटा मिसमैच है। कुछ इस प्रकार के आपस में इंटरनल तौर पर क्लैरिटी के लिए उन्होंने ये दे दिया। किसान हमें नहीं बताया कि कारण ये है। जब मैं खुद यहाँ कमिश्नर सेक्रेटरी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से मिली, मैंने यहाँ रेस किया, मैं अपने ज़िले में गई, वहाँ एग्रीकल्चर के डेप्यूटी डायरेक्टर से मिली तो मुझे और आश्चर्य हुआ कि उन्हें तो खुद की स्कीम क्या है यही नहीं पता। मैंने उन्हें बताया कि आपको पता है स्कीम में आपको क्या करना होता है, तो उन्हें कुछ पता ही नहीं है। तो फिर मैंने कहा कि आप ऐसा करिए, पहले तो ये डॉक्यूमेंट मंगवाइए कि स्कीम क्या है आपको पता नहीं, आप किस बात की मॉनिटरिंग करोगे। बैंक क्या कर रहा है वो तो बहुत आसानी से फिर अपनी मर्जी से चलता रहेगा, ये स्कीम तो कृषि विभाग की है, तो आप लोगों का क्या रोल है फिर? बाकायदा स्कीम में आपके लिए रोल प्रिस्क्राइब किया हुआ है कि भाई आपको ये करना है। तो उनको तो चल के हमें बताना पड़ा, तो वहाँ से भी कोई विशेष उम्मीद मिली नहीं कि हाँ ये कुछ करेंगे, क्योंकि इनको तो एक एक अक्षर पढ़वाना पड़ेगा अब। तो फिर लगा कि लेकिन ऐसा कोई प्रयास नहीं था जो किया नहीं हो कि नहीं सारे स्टेक होल्डर्स को अप्रोच करना है और इस चीज़ में ये लड़ाई ज़रूरी है, लड़ना पड़ेगा। तो उसके बाद क्या हुआ कि जब पाडलिया कमेंट्री कमेटी को लिखा, जब कृषि विभाग को लिखा, सारे स्टेक होल्डर्स को मैं हर थोड़े थोड़े दिन में मेल कर रही थी कि कोई अपडेट नहीं मिला। एग्रीकल्चर इंश्योरेंस कंपनी ने लिखित में पल्ला झाड़ लिया कि भाई बैंक जिम्मेदार है और हमारे पास बैंक जो हमको देगा स्कीम के तहत हम वही करेंगे। और वो ऐसी सॉलिड अंग्रेजी लिखते हैं कि चलो मुझे तो समझ में आ गई, लेकिन मैंने, मैं या कोई भी उम्मीद नहीं करेगा किसान वो समझ जाएँगे। मेरे पापा को अंग्रेजी समझ में आती है, लेकिन वो ऐसी अंग्रेजी नहीं समझ सकते, बोल भी नहीं सकते। तो क्या किसानों को अगर अंग्रेजी बोलेंगे, लिखेंगे नहीं और इस तरीके से नहीं करेंगे तो उन्हें कुछ भी नहीं मिलेगा। हमने ये समाज बनाया है जो हमें आ, हमारे जीवन जीने का आधार है, हम उनको ये इज्जत देते हैं। आ, तो मैं फिर कंसर्न बैंक की ब्रांच में गई और बैंक मैनेजर को मैंने कहा कि आपको हमने बहुत मेल लिखे, जब सारी चीज़ें आप पर आ के टिक गई है कि भाई आप लोगों ने ये डेटा अपलोड क्यों नहीं किया किसानों का, आपने आधार लेके कहीं खो दिया, खो दिया था सचमुच। क्योंकि ऐसा संभव है क्या कि जिस किसान का बैंक खाता वहाँ पे है, जिसका किसान क्रेडिट कार्ड के तहत लोन सैंक्शन हुआ हो, वो आ, उसका आधार नहीं जमा है बैंक के पास, और ये सब बिना आधार के हो गया। अभी सारी चीज़ें आधार के बिना ही, बिना संभव ही नहीं है, तो क्या बैंक ये कह सकता है? लेकिन बैंक ने बहुत आसानी से मौखिक बोल दिया, लिखित में दे नहीं सकते थे वो। तो ये हो गया। फिर मैंने इस चीज़ पर एक यहाँ जब कमिश्नर एग्रीकल्चर को फिर से फॉलोअप किया कि आपने क्या किया इस चीज़ को लेके, भारत सरकार में आपने क्या किया, तो इन्होंने रिप्रेजेंटेशन दिया था राजस्थान का कि भाई इस इस तरह की प्रॉब्लम्स हैं और आप तो एक तो फंड्स रिलीज़ किए जाएं और दूसरा इस तरह के फ्लॉज हैं। फिर मैंने मैंने कहा कि आप हमें भी ये डेटा दे दीजिए कि कितने किसान वंचित हैं अभी। तो मुझे ये कहा गया कि हम व्यक्तिगत डेटा नहीं दे सकते किसानों का, किसी एक स्टे, स्टेक होल्डर को या किसी एक व्यक्ति को दूसरों का नहीं दिया जा सकता। आरटीआई जो है, सूचना का अधिकार, देखिए अधिकारों को यूज़ करना और उतना जागरूक बना रहना दोनों ही बहुत ज़रूरी है। तो मुझे लगा कि फिर मैंने अपने पापा को पूछा कि आपको पता है क्या सूचना का अधिकार क्या है? तो उन्हें नहीं पता। हम में से कितनों को पता है सूचना का अधिकार क्या है, आ, या हमसे जुड़े कितने लोगों को पता है? तो मुझे लगता है कि हमें इस इन सब चीज़ों को जितना जितने ज़्यादा लोगों में शेयर कर सकते हैं करना चाहिए, क्योंकि कईयों को नहीं पता है कि नागरिक होने के नाते हमारे पास कुछ चीज़ें हैं जो हमें यूज़ करनी चाहिए। तो आ, मैंने सूचना का अधिकार के तहत इंफॉर्मेशन मांगनी चाहिए। लेकिन जो स्वाभाविक था कि वो थर्ड पार्टी की इंफॉर्मेशन नहीं दे सकते तो मुझे उन किसानों की, मैं चाहती थी कि पूरे राज्य के किसानों का डेटा अगर मिल जाता है तो हम इसको एक मूवमेंट के रूप में लेते हैं, लेंगे और फिर ये बड़ी लड़ाई लड़ेंगे। लेकिन वो डेटा न तो कृषि विभाग ने दिया, न ही बैंक ने दिया। तो right to education sorry right to information के तहत जब सूचना मांगी तो मुझे उसका रिप्लाई ये आया कि भाई ये थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन हम नहीं दे सकते, बस। और बाकी जानकारियों के लिए आप स्कीम गाइडलाइन पढ़ लें, जो मेरे किसी काम का नहीं था। जब मैंने अपने फादर को कहा कि आप सूचना का अधिकार के तहत एप्लीकेशन लगा सकते हैं, आपको आती है क्या? तो उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे नहीं आती। तो मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन लगाई। ये सब बातें मैं इसलिए बता रही हूँ कि हमारे पास इतने तरीके हैं चीज़ों तक पहुँचने के। तो आ, मैंने ऑनलाइन एप्लीकेशन लगाई, मुझे जवाब भी ऑनलाइन आ गया कि ये है और आ, तो फिर मुझे लगा कि ठीक है, अब बाकियों का डेटा नहीं मिल सकता। तो मैंने रिजर्व बैंक में एप्लीकेशन लगा दी कि आ, उनका जो है कंप्लेंट प्रोसेस है कि बैंक ने यहाँ गड़बड़ की है और हमें हमारे क्लेम्स नहीं मिले हैं। तो मैंने सेंट्रल ब्रांच में जब ये लगाया तो उन्होंने स्टेट को रेफ़र कर दिया। इसी दौरान मैंने बैंकिंग ओम्बड्समैन में, जो कि बैंकों के खिलाफ शिकायतों को सुनने का एक प्लेटफॉर्म है, बैंकिंग ओम्बड्समैन में ये शिकायत दर्ज करा रखी है अभी भी, अभी वो अंडर प्रोसेस है। और वो केंद्र लाइक रिजर्व बैंक के जो सेंट्रल ऑफिस है स्टेट ऑफिस में ट्रांसफ़र हो चुकी है, क्योंकि स्टेट ऑफिस का ही यहाँ इससे लेना देना है। अभी वो अंडर प्रोसेस चल रही है, ये स्टेटस है उसका। इसके साथ एक बहुत अच्छी चीज़ ये हुई कि ये जितने तरीकों से, अच्छा इसमें हमने मीडिया का भी सहारा लिया। असली भारत करके एक वेबसाइट है, न्यूज़ चैनल है, तो हमने उनको भी लिखित में ये दिया और उन्होंने भी इसका अच्छा खासा कवरेज किया। तो कई लोगों को इसकी जानकारी हुई और ये मुद्दा थोड़ा और हाईलाइट हुआ, क्योंकि ये सिर्फ राजस्थान के किसी एक ज़िले के किसानों की बात ही नहीं है, पूरे भारत भर के किसानों का कंसर्न है ये। तो उन्होंने इसको और अच्छा कवरेज दिया तो थोड़ी और मदद मिली इससे। तो फिर क्या हुआ कि जब इतना प्रेशर हर तरीके से, क्योंकि जब उन्होंने उसको कवरेज दिया तो उन्होंने ट्विटर पे, फेसबुक पे, हर चैनल पर, अपने वेबसाइट पर, हर जगह उसको कवरेज दिया, मिनिस्ट्री को टैग करते हुए दिया। तो जब हर तरीके से प्रेशर गया तो एक अच्छी चीज़ अभी ये हुई, पिछले वीक ही हुई है ये, कि भारत सरकार ने राजस्थान सरकार को ये परमिशन दी है कि फिर से वो पोर्टल जो बंद हो गया था, जिसकी वजह से किसानों के क्लेम नहीं मिलना संभव हो रहे थे, उन्होंने राजस्थान के लिए स्पेशली एक परमिशन निकाली है कि 2 नवंबर से 7 नवंबर के बीच में जितने भी छूटे हुए क्लेम्स थे किसानों के, इन क्लेम्स को आप फिर से अपलोड, इनके डेटा को अपलोड कर सकते हैं उसी पोर्टल पे। उन्होंने पोर्टल खोल दिया है। और जो किन्हीं कारणों से, कोई त्रुटियों से, कहीं किसी में एरर है, कहीं आधार जमा नहीं है, कहीं है, कहीं बैंक की गलती से, इन सब जितनी भी वजहें ये रही, उनको करेक्ट करने के लिए और उनका डेटा अपलोड करने के लिए पोर्टल खोला है और किसानों के डेटा अपलोड हुए हैं। इंश्योरेंस कंपनियों के पास लाखों पैसा जमा था उन किसानों का जो लेजिटिमेट क्लेम था उसको लेके, और प्रीमियम कटे थे, वो सब जमा कर लिए लेकिन क्लेम नहीं मिले। तो ये इतना इतने संघर्ष का ये एक नतीजा सुखद रहा कि वो पोर्टल फिर फिर खुला है और हो सकता है कि आने वाले एक दो वीक में वो क्लेम्स भी डिसबर्स हो जाएं। तो मुझे लगता है कि, और ये बैंकिंग ऑम्बड्समैन में अभी भी एप्लीकेशन लगी हुई है और वो उसको प्रोसेस कर रहे हैं, उसी के दौरान अगर ये ये सुखद समाचार मिलता है तो एक बहुत ही ये हम कह सकते हैं कि इतने संघर्ष का एक सुखद नतीजा आया है और ऐसी ही चीज़ों के लिए हमें प्रयास करते रहना चाहिए। तो अभी बैंकों को भी ये महसूस होता है कि हाँ, किसानों को आप इतना हाथ जोड़े, वो एक किसान आपकी बिल्कुल गर्दन झुकाए इनोसेंटली खड़ा है, आप वैसे मत समझिए, वो लड़ भी सकते हैं, जो आपको पाल सकते हैं वो लड़ भी सकते हैं। तो ये एक पूरा संघर्ष रहा है और मुझे लगता है कि देवेंद्र जी का एक आग्रह था कि इसको, इस पूरी बात को रखा जाए, तो मैंने रखा है। अगर इससे जुड़े कोई और सवाल भी हैं तो आप इसमें लिख सकते हैं कमेंट्स में। तो ये एक चीज़ है। ऐसे ही कई और लड़ाइयाँ भी लड़ना चाहिए। अभी पिछले वीक मैंने बीएसएनएल से भी इस तरह की चीज़ें की है कि कनेक्शन कट गया, सॉरी उन्होंने इंटरनेट सर्विस दी नहीं, चार पाँच महीनों तक लगातार आप स्ट्रगल करते रहे हो और वो नहीं दे पाए। आपने कनेक्शन फिर कटवाने के लिए जब रिक्वेस्ट की तो वो तब भी बिना सर्विस दिए आपके ड्यूज़ निकालते जा रहे हैं।
तो आ, मैंने उनको ये कहा था कि मैं आप आप करते रहिए जब आप अच्छा एक और अच्छी बात यह है कि आप हर चीज़ को रिकॉर्ड पे लेते रहिए, है ना। आपके पास रिटर्न एविडेंसेस अगर रहते हैं तो बहुत मदद मिलती है कि क्या हुआ। जब आप इतने समय छः महीने तक इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं दे रहे हैं, कस्टमर आपको बार बार लिखित में कह रहा है कि आप दीजिए, आप प्रोवाइड कराइए, प्रोवाइड कराइए, अगर नहीं करवाते उसके बाद डिस्कनेक्ट करें तो आप उसके बाद का क्लेम क्यों निकाल रहे हैं? जब आपने सर्विस दी नहीं तो आप चार्ज कैसे कर सकते हैं? तो वो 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 जानबूझ के आपको आपके जब क्लेम्स निकाल रहे हैं तो मैंने अल्टीमेटम उनको दिया था कि ठीक है, अगर आपको लगता है कि आप हमारा सिक्योरिटी डिपॉजिट भी आप रख लेंगे, नहीं देंगे और हमारे बाकी ड्यूज़ निकालते जाएंगे तो ठीक है, हम फिर कंज्यूमर कोर्ट में जा सकते हैं। तो तो ये अवेयरनेस भी चाहिए। और अब अभी अभी मतलब मैंने परसों ही मेरी बात हुई थी और उनका ये कहना था कि ठीक है, हमने आपकी फ़ाइल को पूरा देखा है और हम जो है आपके जो भी क्लेम्स हैं वो देंगे और ओवर चार्जिंग जो हमने की है गलती से या खुद की ही अपनी समझ के आधार पे वो हमने वेव ऑफ कर दिया है। तो अगर हम अवेयर नहीं होते हैं, हम थोड़ी अपनी बात को रखते नहीं हैं, तो हर जगह हमें इस तरह की चीज़ों का सामना करना पड़ता है। तो ये एक कुछ अनुभव रहे हैं। ऐसे ही मैंने एक्वागार्ड के साथ भी एक लड़ाई लड़ी है, आईसीआईसीआई बैंक के साथ लड़ाई लड़ी है। तो लड़ना पड़ता है। कुल मिला के ये चीज़ें जो है ये सिर्फ ये इंडिकेट करते हैं कि हमें प्रोटेस्ट तो करना पड़ेगा चीज़ों को लेके। चीज़ें हमें रेडीमेड मिलती नहीं हैं, हर आदमी हर व्यवस्था अपने अपने हिसाब से अपना ही कंक्लूज़न निकाल के आपको दे देती है। तो एक ये एक अनुभव था जो शेयर करना चाह रही थी मैं। आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कुछ लिखते रहिएगा तो मुझे लगेगा कि हाँ ठीक जा रहे हैं, और जहाँ समय हो तो मुझे इंडिकेट कर दीजिएगा तो मैं उसको यहीं क्लोज़ कर दूँगी। तो कुछ चीज़ें, कुछ और कविताएँ मैंने लिखी थी, मैं पढ़ती हूँ उनको। भारत को हम मेरा भारत महान कहते हैं, तो ये कितना महान है या हमने इसको महान बनाया भी है या कोई कोशिश भी की है तो थोड़ा जानते हैं। तो मेरी कविता का टाइटल है मेरा भारत महान क्यों। तो मैं पढ़ती हूँ। सती प्रथा, दहेज प्रथा, छुआछूत, कन्या का दान, और भी न जाने क्या क्या देखते रहे हैं हम। प्रथाओं और परंपराओं के नाम पर बहुत कुछ झेल गए हम और आज खुद को आज़ाद कहते हैं हम। सवाल तो यही है कि क्या वास्तव में हम आज़ाद हैं?
काश राजा महाराजाओं और अंग्रेज़ों की गुलामी को भी हमने प्रथा या परंपरा का नाम दे दिया होता और सहते रहते सब कुछ चुपचाप, बिना कुछ सोचे, बिना लड़े, बिना क्रांतियाँ किए, बिना भूखे रहे, तो देश के जांबाजों को अपनी जान तो नहीं गंवानी पड़ती। हाँ, नहीं चाहिए ऐसे लोग जो सिर्फ अपना फ़ायदा सोचते हैं, जिनका खून देश में व्याप्त सामाजिक बीमारियों के लिए उबलता नहीं है। हमें राजा राम मोहन राय की सोच और चंद्रशेखर आज़ाद का उबलता खून चाहिए। हमें विविधता में एकता को मानने वाले देश प्रेमी चाहिए। हमें नास्तिक कबीर और भगत सिंह चाहिए। हमें देश को निस्वार्थ प्रेम में पिरोने वाले गांधी चाहिए। ये सब लड़े हमारे लिए, लेकिन आज इनका अपना यहाँ कोई नहीं। ये देश उनका नहीं है, ये लोग उनके नहीं हैं। यहाँ किसी को हिंदू पसंद है, किसी को मुसलमान पसंद है, किसी को मराठी पसंद है तो किसी को गुजराती पसंद है। अपने अपने भगवान के लिए ये दूसरे इंसान का कत्ल करने से भी नहीं कतराते। इन्हें इंसानों से प्यार नहीं, बस पत्थर की मूर्तियाँ चाहिए। ये पूजेंगे उनको, अगली पीढ़ी का भविष्य ताक में रखकर। इनके धर्म और जाति का अपराधी अपराधी नहीं होता और दूसरे मुल्क का इंसान इंसान नहीं होता। इन रगों में खून नहीं, जाति, धर्म, क्षेत्रवाद और नस्लवाद दौड़ता है। ऐसा ही हो गया है ये देश और ऐसी ही हो गई है ये पीढ़ी जो हर रोज़ कुचलती है संविधान को अपने पैरों तले, जो तर्क नहीं करती है, बस भीड़ बन जाती है और मार काट के अपना पसंदीदा न्याय कर देती है। तो मेरा भारत महान क्यों शीर्षक था इस कविता का। आ, शुक्रिया देवेंद्र जी। तो मुझे लगता है कि फिर आ, समय हो गया है तो इसे क्लोज़ कर सकते हैं। किया जाए इसे क्लोज़? शुक्रिया देवेंद्र जी। तो इसे क्लोज़ किया जाए या आ, कोई एक और कविता के साथ आगे बढ़ाया जाए? तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, तो उस हिसाब से मैं आगे बढ़ती हूँ। ठीक है, तो इसको अभी क्लोज़ कर सकते हैं। कुछ कविताएँ फिर कभी और सुनेंगे और उम्मीद है कि ये डिस्कशन ठीक गया हो। आप अपने विचार मेरे साथ साझा करेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। और तो अभी इसको यहीं क्लोज़ करते हैं और फिर कभी बातचीत कर सकते हैं। ठीक है देवेन जी। अच्छा एक कविता के साथ क्लोज़ कर सकते हैं। ओके। तो मैं माँ के नाम पर मैंने अपनी माँ के लिए कविता लिखी है तो उसी के साथ मैं इसको एंड करना चाहूँगी क्योंकि मेरी कई कविताओं का मुख्य किरदार मेरी माँ ही रही है। तो इसका शीर्षक भी माँ है तो इसी के साथ माँ के साथ दुनिया शुरू होती है, हम माँ के साथ ये चर्चा ख़त्म करेंगे। तो शीर्षक है माँ। सुना है कि अपने माँ बाप का प्यार पाना तो दूर, आप उन्हें जी भर के देख भी नहीं पाई थी माँ। सुना है कि बिना भाई बहनों के, बिना खेल खेले ही बड़ी हो गई थी आप माँ। सुना है कि सब की तरह आपका बचपन बहुत मस्ती वाला और यादगार नहीं रहा माँ। सुना है कि तेरह साल की उम्र में आप ब्याह दी गई थी माँ। खेती बाड़ी, घर बनाने, बच्चों को पालने पोसने में ही अपनी ज़िंदगी बिता दी आपने माँ। कभी देखा नहीं मैंने आपको थोड़ा आराम करते हुए। आखिर किस मिट्टी की बनी हुई हो आप माँ? खुद के बच्चों के साथ साथ मवेशियों के बच्चों पर भी अपना प्यार लुटा देती हो। इतना प्यार कहाँ से लाती हो आप माँ? क्यों नहीं कभी अपने मन का खाती पीती और करती हो? सब कुछ अपने बच्चों के लिए कैसे बचा लेती हो आप माँ? बच्चों के आराम और घर को संभालने के उपक्रम में खुद कितनी उलझ जाती हो आप माँ? एक मशीन की तरह काम करते करते कभी बिना थके अपने बच्चों का हर काम पूरा कैसे कर लेती हो आप माँ? कहाँ गई आपकी सारी इच्छाएँ और ज़रूरतें जो अक्सर एक आम इंसान की हुआ करती है, या अपनों की खातिर आप कहीं जीना ही तो भूल नहीं बैठी हो ना माँ? उठिए, जागिए, पंख फैलाइए, समय आ गया है अब खुद अपने लिए जीने का। इस इकलौती ज़िंदगी को एक बेहतर ज़िंदगी की तरह जीने का आप भी पूरा हक रखती हैं माँ। तो ये कुछ माँ को समर्पित मेरे शब्द थे। तो इसी के साथ अपन अभी ये ख़त्म करते हैं चर्चा और उम्मीद है कि आप लोगों को ये ठीक लगा होगा। अपने विचार ज़रूर व्यक्त करिएगा। तो शुक्रिया, शुभ रात्रि।